पुलिस के हाथ रों पुश्पा की हत्यां की अफ्माओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तोरों तिरुपती के कई एलागों में दंगे शुरू हो पहारी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खुल से लफपर शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा यह क्या कर रहा है कि गोलियों से घायल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा पुश्पा कम भी रूप से सख्मी हुआ है शेशाचलम के जंगलों में पुश्पा कुटनूर्ने के लिए पुलीस ने एक स्पर्शल यूर्ट जब लौई कि है अब इसलिए जब बस यही तेख रहे हैं कि पुश्पा पईसे किस तरह कमाता था पल तुमाल अमाहित यह का पुश्पा निए घुट इस पंगलों के लिए जंगलों में लचा का चैनल ने अभी प्राप किया दिए यह काम्रा जो शेड़ों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे स्टिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रूल पुष्पा का जैसे शादी में भर-भर के मेन्यूस होते है क्या खाए क्या नहीं समझ में नहीं आता है वैसे ही दोज़ाच विसमें इसनी फिल्में आ रहे ही कि कौन सी देखे हो कौन सी छोड़ दे ही कि समझ में नहीं आ रहे है इसमें क्लाश भी है जैसे कि पुष्पा टू वर्सिस सिंगम अगेन अब पुष्पा टू वर्सिस सिंगम अगेन की बात करें तो इनका क्लाश बिल्कुल सही नहीं है पर यह दोनों आंटिसिपेटर फिल्म में है और जब दो आंटिसिपेटर फिल्मों को क्लाश होने की चार्चा हो तो एक्स्ट्रा बर्स क्रियेट होती है तो बिसल ये फिल्म एक्सपर्ट कहते हैं कि क्लाश अच्छे है पर इन फिल्मों की स्टार्ड का सोशल मीडिया हाई पर ठ्विलर इनका परफॉर्मस डिसाइड करेगा और्गनिक बस बहुत हो साधा माइने रखता है जो अभी थोड़ा सा कुरुशियल है पर अगर कुश्पा 2 वर्सिस सिंहा मगें में देखें तो कुश्पा का और्गनिक बस दिखाई देता है और सिंहा मगें का धीरे धीरे बस दिखता है पुश्पा की कंपारिजन में स्टार्टिंग से उतना बस नहीं था पर मामला टकर का हो रहा है तो ऐसे में क्या matter करेगा, पंग का content और क्या करेगा अब वर्ड फेमल स्टकी वर्सिस सालार का example तो available है एक point पर ऐसा भी हुआ था कि शालु खान की जबान, पठान की expectations लेकर जब कुछ लुग टंकी देखने काए और उस level के expectation पूरी नखी हुई तो एक drop नजर आया तो सालार की तरफ बढ़ने लगी और सालार की numbers increase होने लगी तो पुष्पा वर्सिस सिंग्वम अगेन में content भी major role play करेगा पर उसमें भी South fans सिंग्वम अगेन के लिए interest दिखाए ये impossible है और शिंखम सर्फ Hindi release film है पर पुष्पा के लिए यहां पर एक वाइदा हो गया क्योंकि शिंखम अगेन कर नौत में किसी को पसंद नहीं आई तो पुष्पा टोकी बढ़ जाएगा क्योंकि पुष्पा टोकी तो भरी पान इंडिया फॉलोईंग है और जिसने की फिल्मे साउथ में बन रहे है ना स्पेशली तेल्गू में वो हिंदी मार्केमेंट थमाका करी रही है इसका लेजर्स एजाम्पल है फिल्म हनुमान 25 करोर बननी इस तेल्गू पहले दिन तेल्गों में 5 करोर रुपय कमाई सब्सक्राइब में है वैसे यहां सिंग्णम अगेन के लिए थोड़ी मुश्किल हो सकती है वैसे सिंग्णम अगेन के पोस्टर से चरजा और बढ़ चुकी है पर उसके आगे पुष्पा वाले कुछ और खतरनाक लाएंगी जिससे कि उनका वर्स बरकरार रहे यह तो होता ही ही रहेगा वैसे आपकी नजबे में किसका पुलिस के हाथ हो पुष्पा की हत्यां के अपमाओं की वज़ेसे आप देख सकते हैं जित्तुरों तिरूपती के कई लागों में दंगे शुरू है उसक्रिस मया सकर पर पॉचूब है और आप अपनी स्वींग पर देख सकते है कि किस दरा पुष्पा की समझ तक हजारों सी तादा शड़कों कराने हैं पहारी उपर पुलिस ने पुष्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पूल से लगपर शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ए ये क्या कर रहा है तुँ गोलियों से घाल पुष्पा हुआ पती जेल से परा इसी कोशिश में पुष्पा पर बसाई गोलिया उता चराहे के पुष्पा कम भी रूप से जखनी गवा है शेशा चलम के जंगलों में पुष्पा को दूनने के लिए पुलीस ने एक स्पेशन यूनट देप्लोई कि है जब पस यही देख रहे हैं कि पुष्पा पईसे किस तरह कामाता था बल कुमा लम है कहा पुष्पा पुष्पा ने चलिए करवात। रे वो आमगरीगों को खाना खिलाता था और घंग नो में लगाए गए वाइल लाइफ सर्विलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राफ किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रून उस्पा का अब रून उस्पा का साल 2021 में पुष्पा दराइस ने ऐसी एंट्री मारी कि सोया हुआ परिशान बॉल वोड नाफ़र से जिंदा हो गया अब पुम कामयाब होने में आइटम सौंग का कमाल का रोल था और उस पर अलु अरजुन का माइंड ब्लोइंग डान्स मतलब की पुम का यूएस पी पर पुष्पा टूगी लिए अभी तक कोई आइटम सौंग शूट नहीं किया गया है इसका रीजन ये है कि डार्टर सुकुमार का ध्यान सिर्फ पुम की शूटिंग पूरी करने पर है क्योंकि वो 15 अगस्त को ही पुम रुलीस करेंगे मतलब करेंगे ऐसे में म्यूजिक कंपोजर देवीशी प्रशाद ने कुछ ट्यून्स बनाई थी पर उन्हें उन्होंने रुजेक्ट कर दिया सुकुमार अभी गाने पर फोकस करने के मूड में नहीं है और जब तक कोई अच्छी ट्यून नहीं होगी तब तक तो वो बिल्कुल हान नहीं करेंगे तो इसके चलते अभी आइटम सॉंग शूट नहीं होगा वैसे पुश्पा टुके साल साथ अभी पुश्पा 3 की चर्चा हो रही है जिसे लेकर फैन्स एक्साइड़ है पारा देखने के लिए सब लोग काफी एक्साइड़ है अगर बार बार उसी क्यारक्टर को दोहराते रहेंगे तो क्या उस क्यारक्टर का वो जो ऑरिजिनल एसेंस था वो रहेगा अब जैसे SS राजा मॉली बाहु बली टू के बाद बाहु बली 3 लाएंगे ऐसा कहा गया पर अभी तक वो प्रोजेक्ट नहीं लेकर आए है हाँ वो बागी प्रोजेक्ट में बिजी है पर बाहु बली 3 पर बड़ा कुश्चन मार्ग तो है ही क्या पता वो बाहु बली जैसे क्यारक्टर को चुविंगम की तरह चबाना नहीं चाहते हो क्योंकि चुविंगम चबाने के बाद ना उसका टेस्ट गायब हो जाता है तो बाहु बली कभी ऐसा ही हाल ना हो जाए इसलिए वो नहीं बना रहे हो उसे अगर हम बॉलवर्ड में दबंग फ्रेंचाइजी को देखें तो दबंग के अगले पार्ट के लिए हम लोग उतने एक साइगेट नहीं रहते हैं क्योंकि चुविंगम का क्यरक्टर तो एक ही चासर रहता है वो तो चुर्बल था ही नहीं जिससे हम पहले एमोशन ने कनेक्ट हुए थे और उपर से क्यरक्टर को एमोशन दिलिवर करने के लिए उतनी खास स्टोरी भी नहीं मिली थी तो रिपीटेटर स्टफ से तो मज़ा खराब होगा ही अगर राइटर न्यू इंगेजिंग प्लॉट लिखे हीरो को ऐसे प्रज़न करें जहां उसे एक्स्प्लोर करने का स्कूब मिले तो थीक्वल में प्रब्रम नहीं है क्योंकि ऐसा जब तक नहीं होता है ना तब तक मज़ा नहीं आता है या पिर आपने अभी देखा हो गया ना कि टाइगर थी का क्या हाल हुआ है वैसा ही हो जाता है टाइगर की कैरेक्टर को जस्टस नहीं दिया गया कैरेक्टर को लिखने और प्रेजन करने में भी गज़िया थी बीक लग रहा था वो तो ऐसा ना हो जाए अगर सुकुमार पुश्पा 3 में कुछ unpredictable परोसेंगे तो चलेगा पर पुश्पा का लेबल बरकरार रहना भी ना बहुत कमपल सकी है वन्ना उसे स्प्रेच करके कोई फाइदा थोड़ी ना है देखते हैं कि क्या होता है पैसे आपके क्या ख्याल है क्या कुछ पात्री बननी चाहिए या पर नहीं हमें कॉमेर्स में दबर बताए साथी वीडियो अची लगी हो तो वीडियो लाइक और शेयर करें जिन पर घरोसा करते हैं उनसे दूखा खाना क्या होता है मुझे पता है इसे छोड़के गल्ती कर दिया गार्ट देने का था उसे उसे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी वो जब इधर था तब तेरी पड़ गई थी क्या गोलियों से डायल पुष्पा हुआ तिरुपती चल से फराइए हलो नमस्कार आप सभी का स्वागत है बॉलिगराथ स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हनुष्का दियागी पुष्पा 2 में दोस्तों पुष्पा की कहानी खतम नहीं होने वाली क्योंकि पहले पार्ट में पुष्पा का राइस हुआ दूसरे में पुष्पा रूल करेगा और तीसरे में पुष्पा को डिस्ट्रॉय किया जाएगा विससे पहले तो दूसरा पार्ट भी नहीं आने वाला था साथ दोस्तों हमारे पास ऐसे रीजन्स भी हैं जो यह प्रूप भी करते हैं कि पुष्पा 3 आने वाली है तो उसमें सबसे पहले है इस पुष्पा की टाइम लाइन जो हमें 2004 की दिखाए गई है इंट्रॉप्टरी वीडियो में लेकिन दोस्तों अगरा आगको याद होगा पुष्पा 1 में तो उसमें हमें 90s के आस पास की टाइम लाइन दिखाए गए थी जिसमें लास सीम में हम पुष्पा और शिवल्ली की शान दीक रहे थे तो फिर यह जो तीन-चार सालों का ग्या है उसे कवर किया जाएगा पुष्पा 3 में उसके बाद हम यह देख सकते हैं कि पुष्पा को किया गया है अरेस्ट यानि कि पुष्पा और भवर सिंग के पीच की जो लड़ाई थ कि पुष्पा 2 में सिर्फ एक छोटा सा फ्लाद बाक होगा जिसमें हम बवर सिंग और पुष्पा की लड़ाई देखेंगे लेकिन उसे डीटेल में पार्ट 3 में दिखाया जाए रहा है उसके बाद हमारा फाइनल रीजन है इंट्रोड़क्टरी वीडियो में दिखाई ग तो कुछ तो कनेक्शन होगा जिसका पता हमें पार्ट 3 में लगेगा बले ही ये थियोरी ये कंसेट सुनकर हमें ऐसा लग रहा हो कि पुष्पा सीरीज केजिव सीरीज की कॉपी कर रही है क्योंकि उसके दूसरे पार्ट में रॉकी का रूल देखने को मिला था तो दोस्तो इस दुनिया में नाम हसल करने का ज़स्बा फिर भले ही वो गलत तरीके से ही क्यों ना हो इसके अलावद उनों की स्टोरी और टालेक्टर कापी अलग रहा है तो आपकर स्कपर के गयना है कामन सेक्शन में जरूरू बताएगा अपर ही आज की रैटर है मनीशा बथा लिए प्लार नहीं फायर है और पुष्पा का यही फायर इंटरेट पर चाया हुआ है दोस्टोर और इसका पूरा श्रह जाता है पुष्पा की मार्केटिंग टीम को क्योंकि पुष्पा आए थी 2021 में चल रहा है साल 2024 और हम सभी तब से कर रहे हैं पुष्पा आने वाला है पुष्पा आने वाला है पहले कहा गया था कि 2025 के दिसम्बर में आएगा लेकिन तब भी नहीं आया फिर सामने आया कि शूटिंग चल रही है और पिर कुछ वक्त प कोई कि कुछ आने वाला है और जिस दिन के अनॉंसमेंट की गई कि दो दिन बाद एक वीडियो आएगा दोस्वब यहां पर चॉला की वाली बात यह है कि उन्होंने इतनी हाइप कर दी कि पुष्पा के हाच्टाट को ट्रेंडिंग कर दिया गया ताकि कोई पुष्पा को भूलना पाए और पर जब वीडियो आई तब वो थी तीन मिनिट की और हम समी ने सोचा की क्या बात है तीन मिनिट का वीडियो रिलीज क्या गया है लेकिन उसमें जैसा टाइटल था वैरस पुष्पा वैसा ही वो वीडियो था पुष्पा वीडियो के एड में आता है वो यह आपर खास बात है मार्केटिंग की, मतलब अगर आप गौर से इस वीडियो को देखे हुगे, तो इसमें कहीं भी ऐसा नहीं लिखा गया है कि यह टीजर है, यह ट्रेलर है, मतलब यह देखकर बंद यह सुचेगा कि यह अभी टीजर ट्रेलर नहीं है, वो तो आने बाला ह तो जब तक टीजर यह ट्रेलर आएगा, तब तक यह जो तीन मिनट का पुष्पा 2 का इंट्रॉडक्टर वीडियो था, वो पूरे इंटिनेट पर कहीं न कहीं तो चाय ही रहेगा, तो इससे हो जाएगी इन डिरेक्ट मार्केटिंग, और पुष्पा को कोई भूलेगा भ साथ ही हम यह भी कह सकते हैं कि तीन मिनट की इंट्रॉडक्टर वीडियो या ग्लिम्स में आप जो भी कहना चाहें, उस पर जो पुष्पा का फर्स्ट लुक का पोस्टर आया था, वो बहार ही पढ़ गया था, क्यों पोस्टर देखने के बाद हम यह सोचने पर मजबूर ह आखिर कैसे पुष्पा नहीं दिख रहा था, और सब ही सोच रहे थे कि पुष्पा का हो गया है, या पिर पुष्पा कहांपर है, लेकिन दोस्तों कहीं नहीं हम सब जानते थे कि पुष्पा जिंदा है, और आये गा ज़रूर और वजूद 10 सेकिंड का सीन था, वह गाप तो आपको क्या ज़्यादा पसंद आया, पोस्ट है यापर वीडियो, do let us know in the comment section, हमारी आज की राइजर्जा मनीशा विखानी राज करने के लिए आया मै, पहारी उपर पुलीस दे कुछ तपड़े बरामत किये फिल्म पुश्पाटू के साथ अलू अजुन कुछ ऐसा कर सकते हैं जो उन्होंने पहले कभी नहीं किया, ऐसा कहा जाता है कि वो प्रभास की मुवी सालार जो 2023 में तेहल का मता चुकी है, उसकी स्ट्राटजी या उससे पुश्पाटू वाले फॉलो कर सकते हैं, अब किस माम पुश्पाटू को उतना प्रमोशन नहीं किया गया, और जितना भी थोड़ा बहुत प्रमोशन था वो रिलीस डेट के बाद किया गया, तो पुश्पा वाले इस बारे में सोच सकते हैं, ऐसा कहा जा सकता है, तो क्या जिस तरह से सालार की दो गाने रिलीस डेट से पहले किया गया, और दो गाने बाद में जाता ही किया जाएगा, अगर पुश्पाटू के मेकर्स ने सालार की स्ट्राटेजरी अपनाई, तो ऐसा हो सकता है, पर यह सब कुछ इसली कहा जाता है, क्योंकि सालार वालों को तब किसी भी तरह शूटिंग और सारा काम निप्टाना तो उनकी पस्टाइम में था, पर ना मूवी पोस्टपॉन होती है, और पुश्पा के केस में ऐसा बिल्कुल हो रहा है कि शूटिंग पूरी नहीं हो रही है, और मेकर्स नहीं चाहते कि एक फिल्म पोस्टपॉन हो, इसली प्रमोशन में टाइम इंडिस ना करने के लिए ऐसी स्ट्राटिजी इस्तेमाल होती है, अब सलार वालों ने ना ढंग से प्रमोशन किया ना प्री रिलीस एविन पर मोवी में दम था, बस था, इसलिए मेकर्स कॉन्फिडन थे और ठीक, वैसे ही पुश्पाटू के मेकर्स भी फान्स कॉन्फिडन है, पर सलार वालों ने सलार की कलेक्शन पर असर पड़ा है, पुश्पाटू वालों इस टैप को फॉलो नहीं कर सकते, क्योंकि पुश्पा तो मासफ लेवल पर बने जा रही है, और उन्हें सबसे ज्यादा उमीत तेलगू और हिंदी मार्केट से ही है, और पुश्पा को भी सबसे ज्यादा फा पुश्पा का सीक्वल इस साल 2014 में रिलीस होने वाला है, पुश्पाटू दरू साल 2014 की मोस्ट अवर्डेट फिल में से एक है, अलो अर्जुन के बन 15 अगास को सिनीमा घरों में रिलीस होने जा रही है, पुश्पाटू के मेकर्स ने फिम की एक्साइटमें बढ़ाने के काउंडाउन शुरू कर दिया है, पुश्पाटू का काउंडाउन मेकर्स ने एक पोस्ट शेयर करते में शुरू किया, पुश्पाटू दरूर के प्रोडक्शन हाउस माइत्री ने अपने ऑफिशल सोचल मीडिया हांदल पर पुश्पाटू के लिए नया पोस्टर काउंडाउन शुरू करते वे शांदार के आप्शन बे लिखा, अलु अर्जुन की फिल्म के सीक्वल को लेकर हाइप भी जोरो पर है, नाशनल अवार्ड बनर अलु अर्जुन, मास्टर फिल्मेकर सुकुमार गवारा नर्दरशित इस सीक्वल में रूल करने के लिए लि अलु अर्जुन की मेकर्स दर्शकों के लिए एक कम्प्लीट एंटरेटमेंट देने के लिए तयार है, अलु अजुन की फिल्म का फैन्स बेस अपरी से इंतेजार कर रहे हैं, पुषपाटू का फिर्स पोस्टर मेकर्स ने साउ सुपरस्टार की जरनतन पर शेयर किया था इस पोस्टर को ही साथ मिलियन से जादा लोगों ने लाइक किया था, दोस्तों पुषपाटू के मेकर्स ने दावा किया था कि भारतिय सुने मागे किसी फिल्म के पोस्टर पर सबसे जादा लाइक आने का रिकॉर्ड बन चुका है, अब 200 दिन बाद पर बड़े परदी प नजर आ रहें, ताड़ी पहने, अलोवरजुन का फिर्स्ट लुग पोस्टर आपको याद है, लिखवी पोटो हमें आईकॉर्णिक पोस्टर की याद दिलाती है, जया आप पन के फिर्स्ट लुग पोस्टर में अलोवरजुन एक घंबा थीला के रूप में कपड़े पह होते हैं और गंगम्मा के रूप में दिखाई देता बुराय का नाश करने वाले हैं, नडदेशक सुकुमार की पुष्पदर राइस समब 2021 सिर्मा खरोम रिलीस होई थी और उस फाल की सबसे रखमाई करने वाली पल्मों में से एक बन गई थी, पल्म में अलु अर्जुन पासल और अश्मी का मंदाना मुख्य भुमिका में है, पल्म में मियूसे एक नाशनल अबॉर्ड बन देवी श्री प्रशाद ने दिया था, इसी टीम के साथ पल्म का सकेंड पार्ट भी तरियार क्या जा रहा है, दोस्तों आपको पुष्पाट्टु का इतना इतन्सार है हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं, खाथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें पुष्पाटु की पोस्ट और इंट्रोडक्टरी विडियो आने के बाद, पुष्पा का करेदार तो मिस्टीरियस लगा ही, लेकिन जिस करेदार को सब ने ढूंडा वो श्रिवली नहीं बलकि केश्वा का था, जो पुष्पा की साथ उसकी जौनी में पहले सही रहा और अब इस करेदार के बारे में मार्केट में कई सारी बादी खैल चुकी है, तो चली देखते हैं क्या कहा जा रहा है केश्वा के पुष्पा जैसे लाल चंदन के स्मगलर्स पर जासूसी करने आया था, और पुष्पा के राउनफॉल की वज़व ही बनने वाला है, और जैसा कि हमने वीडियो में देखा कि पुष्पा जील से भागया है, तो उसे जेल भिजवाने के पीछे केश्वा का ही हाथ होगा, यानि दोस बना दुष्पा प्लॉट होगा, और साथ ही अगर केश्वा ने पुष्पा को पकड़वाया है, और उसे धोखा दिया है, तो उसे छोड़ी का ने, इसके बाद एक ठीरी ये भी है कि केश्वा पुष्पा के आडिटीउड और उसकी काम्याबी से जनने लगता और जो केश्वा पुष्पा के आगे पीज़े घूमता रहता था, वहीं उसका सबसे बड़ा दुष्पन बन रहता है, और अब उससे संडिकेट का मालिक बनना होता है, इसलिए वो पुष्पा से बगावत कर लेता है, और दुष्पनों से हाथ मिलाता है, जैसे कि पुष्पा की स्टोरी को नारेड किया जा रहा है, और उससे नारेड कर रहा है केश्व और पुष्पा की तीसरे पाथ, पुष्पा दिफॉल होगा, क्योंकि राइस के बाद रूल होता है, और रूल के बाद फॉल, क्योंकि जितना उंचा चड़ता है, और नहीं नीचे अब देखते हैं कि एक बात कितना सच है और कितना चूट खेर पुश्पा 2 की शूटिंग जोरो शोरों से चल रही और अभी से पुश्पा 2 ने लिए के यूटिंग कि रहीं तोरों से पुश्पा 2 ने और कितना साछयमний ओूम भेड़ से घ्राशन बात OSC खेर आपorfे, 5 तो पनण में पसाय है कितनahlen थे प्रहें कितना से था कि खार कितना से. साट साथ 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 इंडिन से लिए भी काफी लगी साबित हुई विस ने बाकी की साफ इंडिन फिल्म्स के लिए रास्ता बनाया और उन्हे धिरप इंडिया में में इस खबर ने जोर पकड़ ली है कि साई पलवी ने पुश्पाटू की कास्ट को जॉइन कर लिया है और उनकी फाहत फासल के साथ पैरिंग हो है बताया चाहरा है कि उनका पुश्पाटू में एक एक्स्टेंडड कामी होने वाला है पुश्पादा रूल की शूरिंग शुरू है और खबर है कि साई पलवी जल ही मुवी की कास्ट को जॉइन करने वाली है हाला कि इस बात को लेकर अभी कोई ओफिशल कानफामेशन नहीं दी गई है ना तो मुवी मेकर्स और नहीं आक्रस ने इस पर कुछ कहा है नहीं ट्वीट किया है लेकिन ट्वीटर पर शांस ने इस बात को लेकर अपनी एक्साइटमेंट शो की है तो कि आईकॉनिक साइंप लगी को अलो अर्चुन के साधिक ना कौन पसंद नहीं जड़ेगा साथ कि अलो अर्चुन ने कुछ पाटू के लिए हाइधराबाद में जिधारा एपिसोड की शूटिंग पूरी कर ली है जिसके बारे में उन्होंने मंगला वारम के प्री रिलीस इवन्ट में बताया है पर वो अज़ शीफ गेस्ट इन्वाइटे थे और ये उनका नाशल अवार जीतने के बाद पहला पॉपलिक इवेंट भी था उन्होंने कहा कि कुछ पार तुम्हें जिधारा एपिसोड एक में हाइलाइट होने वाला है जिसका फर्स लोग पोस्टर तो हम देखी चुके है और इसके बारे में उन्होंने ज्यादा बात नहीं कि और कहा कि 15 अगस्त को मोवी देखने के लिए तयार रहेगा और वो तभी इस बार ज्यादा बात करेंगे लेकिन साथी साथ उन्होंने अपने फैंस का आभार वेक्त कि और कहा कि आने वाले वक्त में वो अपने फैंस को प्राउड फील कराने वाले और उनके प्यारे और ब्लेसिंग्स के लिए भी बहुत सारा आभारी ही जहां बात हो रही है जथारा एपिसोड की वहाँ पर फ्यांस के बीशे एक कंसर्निंग बात ये भी चल रही है कि कहीं सीन या पूरे शॉट की वज़े से किसी भी तरह का कोई हंगाम आना घरा हो रहा है क्योंकि जब फुषपा का फर्स लोग पोस्टर आया जसमें वो साड़ी पहने नदर आये बिल्कुल वैसे ही जैसे गंगम्मा जाथरा के दौरान मर्द तयार होते है तब काफी सारे लोग ओपेंट हुए थे और उनका ही कहना था कि ये सही नहीं है दोस्तों फिल पुषपाटू की मेकर्स की एक बात ना बड़ी अच्छी लगी कि भाई कुछ भी हो जाए हम रिलीज देट तो पोस्पोन नहीं करेंगे क्योंकि रिलीज देट पोस्पोन करना मतलब फैंस के पेशन्स को आठ टेस्ट करना और जसने फैंस के पेशन्स को टेस्ट किया ना वो तेस्ट में पेड होने तब तक वो रिलीस्ट होई फिल्मे एंटीयार की देवरा और प्रभाव की कल्की टूइट 980 का फीडबैक भी देखेंगे और फिर फिल्मे कोई ना वह बदलाओ जरूर करेंगे पर इसके बाद पोस्ट प्रोशन का काम शुरू होगा और फिर प्रमोशनल अक्टिविटीज शुरू हो जाएगी तरसे बहुत लोग ना सोच रहेगी क्या फिल्म केजी अफ चाप्टर 2 जोतना फुष्पा 2 का हिंडी मार्केट में हाइप है इसमें तो बाहु बली 2 केजी प्रभास और केजी अफ के यश्च से बहुत पहले से है और वह अभी तक मेंटेंड है यह बास सही है कि सुकुमा डारेक्टर एसस राजा मौली की तदहां नौत माकेट पॉपुलर नहीं है उनका उतना हाइप नहीं है पर अलु अजुन के स्टार्डम से और हाइप से सब बालेंस हो जाता है अब इसका टीजर हमने देख लिया है जो कि सोचल मीडिया पर तबा ही मचा चुका है वर इसके साथ साथ दोस्तों अब प्रमोशन भी जबर्दस रहे तो उसे ना माजिक क्रेटर ने से कोई रो सकता है जैसे कि अप्रटू ने माजिक क्रेट क्या रहा अब इसके साथ आप तो से किसम वैसा ही वैसे भी अप्टर ऑफिंटीम को यह समझ में आता है कि किस्मार्केट में कौन सी प्रमोश्तिव स्राटेजी वर्क करेगी तो उनका हाइप बढ़ने में जादा था नहीं लगता है वैसे पुष्पाटू लेकर दिस्तिटिटर्स पुष्पाटू भाही तबाही नचाही देगी पर अलु अर्जुन जब नौत मार्केट में प्रमोशन करते रहा तब उनका हिंदी लांगविज में बात करना जिसे वो लोगों के साथ इमोशनी अटाच हो सके वो भी बड़ा साफ्टर है क्यों पुष्पा की प्रमोशन क अलु आजुन हो रांगचरन हो एंटियार हो राजा मॉली हो इन्हें पता है दोस्तों की अब स्पेसिफिक मार्केट में लांगविज को ले करना लोग बहुत पजशिक होते हैं अगर यही बात कोई बॉलवुड आच्टर साउथ इंडोस्टी में करे ना तिल्भू बोले है यानि कि इंप्रेस हो जाती है तो यही बढ़ना इस बार भी आजमाया जाएगा पूरे दिल से और एक्ट्रेस दश्मिक का बंदाना तो पहले से ही बॉलवड में च्छाई हुई है तो गो भी ना एक प्लेस पॉइंट है इस प्रमोशन के लिए देखते हैं कि इस बार पुश्पा को कितना बढ़िया पाइदा मिलता है तो तिलहाल आपको क्या लगता है अमें कॉमेंट्स में तरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें पुश्पा टू में साड़ी गंगन नेल पॉलिश में अलू अरजुन की लुक की असली कहानी क्या है पुश्पा टू से अलू अरजुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीज हुआ तेड़ी गर्दन किये पुश्पा आज नीले रंग में पुता शरीर पर साड़ी एक हाथ में पिस्टॉल लेकिन उसी हाथ के नाखुनों पर नेल पॉलिश लगी है हाथों में छन चमकते गोल्डन कंगन है गले में कच्चे नीबू की माला इस लुक की शोबा बढ़ाने का काम कर रही है अलू अर्जुन का ये लुक चोकाने वाला था लोगों ने उमीद की थी कि वो अपने सिगनेचर पोस में दिखेगा हाथ में बंदूक, बदन पर लूंगी बांदे या फिर दुश्मनों से लड़ रहा होगा लेकिन दोस्तों ये लुक चितोर की गंगम्मा जातरा से प्रेरित है क्या है गंगम्मा जातरा? अब उसके बारे में आपको थोड़ा बताते हैं ये एक फोक फेस्टिवल है जिसे करनाटक और आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है साथ दिनों तक चलने वाली गंगम्मा जातरा हर साल मई के महीने में बनाई जाती है इस दोरान भववे पुजा की जाती है कुछ जगा देवी का प्रसाद के रूप में मासाहारी भोजन चड़ाया जाता है साथ में से बीच के दो दिनों में यातरा निकलती है जहाँ पुरुष अपना भेश बदल कराते हैं, महिलाओं की तरह सज कर, उनकी तरह श्रिंगार कर इस यात्रा में हिस्सा लेते हैं संभव है कि पुषपाटू में अलू अर्जुन का गिरदार भी ऐसी यात्रा में हिस्सा ले रहा होगा, तब ही उसने ऐसा वेश धरा हो तुर्ष्ट दुराचारी किस्म का आदमी, महिलाओं पर अत्या चार करता, उनके साथ दुर्वेवहार करता, ऐसे समय में अभी लल नाम के एक गाउं में देवी का जन हुआ, वो देवी बड़ी होने पर एक सुन्दर महिला बनी, पले गोंडलू की नजर उन पर पड़ी, उसने उनके साथ दुर्वेवहार करने की कोशिश की, देवी ने बदले में उस पर हमला कर दिया, लेकिन वो बच निकला, जाकर किसी अग्यात स्थान में छुप गया, उसे बाहर निकालने के लिए देवी ने एक यात्रा कायोजन किया, तिरुपती के लोग विचित्रवे जी जात्रा में हिस्सा लेता है, तो मुम्किन है कि अपने किशी दुश्मन को मारने के लिए ही ऐसा करेगा, दोस्तों आप कितने एक्साइटेड है, पुश्पाटू के लिए हमें कमेंड बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं, और देखते रही है हमारा चैनल, पॉल अपरोल पुश्पा का पुश्पाटू के मेकर्स ने रिलीज देट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीज किया, इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज बहनी हुई है, उनका चैरा नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है, जिसमें उनने तीन सोने की पा हुआ है, पुश्पाटू के इस पुश्पाटू के इस पुश्पाटू को देखकर लग रहा है कि मेकर्स ने पुश्पाराज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है, शायद उस कैरेक्टर को थोड़ा फिमिनिन टच दिया गया है, या कुछ और एंगल भ बारा से शूट किया, शायद पुश्पा 2 के कुछ हिससे KGF2 से मिलते जुलते थे, अलाकि बाद में फिल्म के डारेक्टर ने कहा कि KGF2 की वज़ा से उन्होंने अपनी पिक्चर रिशूट नहीं की है, वो चाते थे कि दर्शव को को पूवी तरह से संतुष्ट किया जाए इसलिए उन्होंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया, पताया जा रहा है कि पुश्पा 2 के आदितर हिस्सो की शूटिंग हो चुगी है, मगर काम अभी पूरा नहीं हुआ है, मेकर्स किसी किस्म की जल्दबाजी नहीं करना चाते, इसलिए उन्हों उन्होंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकाइदा एक साल का समय लिया है, वो अपनी पिक्चर 15 अगस्त 2024 को रिलीस करेंगे, 15 अगस्त को गुरुबार पढ़ रहा है, ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडड वीकेंड मिल जाएगा, दिकत यह है कि इसी त पिक्चर में तकरीबन आधी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को कास्ट कर लिया है, सिंगम 3 में अर्जे देवगन के साथ अक्षे कुमार, रन्वीर सिंग, दिपिगा पादुकोन, करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने माले हैं, ये तो प्राइमर का नैशनल अवार्ड मिला है, वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू आक्टर हैं, एर पुषपाटू को रंगस थलम फेम सुकुमार डाइरेक्ट कर रहे हैं, आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे, पुषपाटू या सिंगनम 3 हमें कमेंट बॉक्स में जरूर को बताया और देखते रहे हमारा चैनल पॉलिग्राद स्टूडियोज मेरे बात करने का वक्त नहीं है, अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूँगा। पुषपा नाम सुनके फ्लावर समझे क्या, फ्लावर में ही, फायर है मैं। पुषपा दारूल से अलू अर्जुन का अलग और डबल रोमांचित करने वाला कियोदार देखने को मिलेगा। पुषपा दारूल में दर्शों को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा। पहले पार्ट में पुषपा ने शिखावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा ना उसकी इज़त करेगा। वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा जिसमें देखने को मिलेगा कि गाओं वालों का भला करने वाला पुषपा को पुलिस के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा। पूरा गाओं पुलिस प्रशासन के खिलाफ खड़ा हो जाएगा। पुषपा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे। पुषपा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोडी जमेगी। दूसरे पार्ट में श्रीवली एक बच्चे की मा बनेगी। इतना ही नहीं पुषपा अपने दम पर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की त खम खम दिखाएंगी। एक्चिन ड्रामा फिल्म पुषपा दराइस साल 2021 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी। इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स आफिस पर तीन सो करोड रूपे से ज़्यादा की कमाई की। याद हो कि इस फि पुषपा दरूल के लिए ट्रैक तैयार करने के लिए लोटे हैं। इसी को लेकर संगीतकार ने अपने लेटेस्ट इंटर्व्यू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तैयार कर लिए हैं। वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में स हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत मेहनत और लगन से काम करें हैं। दीएसपी ने पुषपा के समान था रूथ प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा। हम पुषपा 2 में उँ अंटवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं। लेकिन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। पहुत सर्प्राइस पर कान चल रहा है। मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को। सब कुछ काफी हीट रहा है। पुषपा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गल्ड माइन्स टेली फिल्मस के ंडारेक्टर मनीश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्मका राइट खरीदे है। और फिर हिंदी में रिलीज किया। साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेट में काफी पसंद किया गया और पूरा देश पुस्पाटू के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश राह ने एक इंटर्व्यू में पुस्पाटू की रिलीज डेट से लेकर सुटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दी दिये के इंटर्व्यू में मनीश सा ने कहा कि पुस्पाटा राईज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जून की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ओफिस पर तेज रफतार पकड़ी और आज ये फिल्म 100 करोन का आकरा चुने में कामयाब हुई मनिश साने पुस्पा 2 की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साफ कर दिया कि पुस्पा 2 इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा उन्होंने बताया कि पुस्पा 2 की शूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी। पुस्पा के पहले भाग की शूटिंग 210 दिन तक चलीगी। साल 2030 तक पुस्पा 2 रिलीज हो। क्या प्रभास की बाहु वली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुस्पा 2 तोड़ पाएगी। इस पर मरिस्पा ने कहा कि बाहु वली के पहले पार्ट ने 120 करोण की कमाई और पुस्पा ने और पुस्पा ने साथे 300 करोण रुपे कमाएं। दोनों के बीच का जो अंतर है वो खत्म हो चुका है और पुस्पा और पुस्पा बाहु बली से आगे जा चुकी। अब ये देखना है कि आप पुस्पा टू वाहु बली टू का रिकार्ट तोर देगी। लोंका तो ये मानना है कि जो पुस्पा टू रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोण नहीं भलकी 1000 करोण तक का बिजनिस कर सकते। तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप पुस्पा टू 1000 करोणी फिल्म बनेगी। पुस्पा का पहला भाग 10 kgf के बराबर है। फिल्म में अलू अर्जुन का किरदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है। फिल्म के मेकर्स पुस्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे। मेकर्स पुस्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे है। मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है। अगर बात KGF की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है। फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहलका मचा दिया था। ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा। कि बुची बाबु की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है कि नहीं। क्योंकि KGF के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है। अगर बुची बाबु ने पुष्पा की सीथी तुल्ला के जीएफ से की है तो दर्शकों की उमीदे बढ़ना लाजमी है। क्योंकि KGF कभी अलगी स्वया कि उसका दूसरा पाट आने वाला है। और लोग बेसबरी से इंदधार कर रहे हैं। अगर मोस्ट अवेटेज फिल्म बोला जाए तो KGF है। तो ऐसे में अगर पुष्पा रिलीज होती है तो ये देखना दिल्चस्प होगा कि क्या ये KGF को टकर दे पाएगी। साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे। एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो और एक ट्रेलर रिलीज कर दिया KGF का जो कि धासू है। तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको कितना वेट है पुष्पा का और क्या लगता है अगर पुष्पा और की रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियन्स खफा। एक तो बाहू बली और KGF के बाद फिर उन्हें साउथ इंडस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सोगात मिलने वाली है। उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अर्जुन है। इसके अलावा इन्या की प्रेजन्ट क्रश दे क्यूटी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है। जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है। लेकिन क्या आपको पता है कि मंदाना की इस गलती के बारे में जो शायद इस पूरी फिल्म के लिए खत्रा बन सकती है। तो क्या है वो दरसल कुछ साल पहले जब रश्मीका के करियर उडान के लिए पंक फैला ही रहा था तब एक इंट्रव्यू में उनसे इंडस्ट्री के सबसे बड़े शो ओफ का नाम पूछा गया। काफी जिजगते हुए उन्होंने नाम दिया केजी एफेक्टर रॉकिंग स्टार यश्का। फिर क्या था यश्की फैंडम ने भारी मातरा में उन्हें कमेंट्स ट्रोल्स करना शुरू कर दिया। और किसी को भी किसी के भी बारे में उपीनियन्स रखने की पूरी अजादी है। इसके उनके बिहेवियर में कोई फरक नहीं पड़ेगा। इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी रश्मीका को उनके नाम पर हैरिस करे। ये सब कहा KGF स्टारर येश ने। ऐसे में कई अतीत में रश्मीका के मूँ से निकली ये एक बात उनके आज पर असर ना डाल दे। वैसे भी आज कल पुराने ट्वीट्स और कमेंट्स का करियर पर असर पढ़ने का ट्रेंट चल रहा है। खेर आप हमें कमिन सेक्शन में बताइए कि आपको क्या लगता है। पुष्पा की सक्सेस पर भी असर ढाल सकता है। ये फिर फिल्म बिन पर चुका है। और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधावाग देख लिया है। और वो दावा कर रहे हैं कि ये KGF को टक कर देगी। वो भी करारी वाली है। आपको बता दे ये आक्टर है बुच्ची बाबू। इन्होंने इस सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइन लाइट हासल की थी। और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी था। वहीं मीरिया से बात करते हुए बुच्ची बाबू ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है। इसका पहला भाग देख लिया है। अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है। लेकिन बुच्ची के अनुसार पहले भाग कोई देखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है। फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है। वहीं रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नज़र आने वाली है। अगर बात KGF की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी सार रुलीस होना है। फिल्म के पहले पात ने पूरे देश में तहलका मचा दिया था। ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बागपू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा क्योंकि KGF के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत ज़ादा प्यार दिया है। अगर बुची बाबू ने पुश्पा की सीधी तुलना KGF से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि KGF का भी अलगी स्वेया कि उसका दूसरा पा को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ याश होंगे और याश ने तो अर्ड़ेडी एक ट्रेलर वेलीज कर दिया KGF का जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है अश्रिया रोरा आपकी आज की होस्ट आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पॉलीकाट्स वीडियोज में तो चलिए बिना जादा वक्त कवाए शुरू करते हैं आज की वीडियो अब वो दिन चले गए जब फिल्मों की पपुलारिटी को केवल उनकी इंड वेडिक का टाइटन मिलता है जिनका इंतजार कोई तेल गूप करनड़ा या बॉलिवुड इंडास्ट्री नहीं बंगी होल इंडिया के फैंस कर रहे होते हैं और इन फिल्मों में पिछले कुछ समय से साउथ इंडास्ट्री ने लीडिंग पिजिशिशन हासिल कर रखी है इन ही मोस्ट आंटिसिपेटड फिल्मों में से एक है साउथ सूपर स्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग आक्शन थ्रिलर फिल्म उश्पा जिसके बारे में हर नई खपर फैंस के लिए फटेंग की एकसाइटमेंट को चार गुना बढ़हा देती है लेकिन कहीं अलु अ ना भूले तो इस कॉंट्रोवर्शिल कहानी की शिरुवात होती है एक ट्वीट और एक अनाउंस्मेंट से वैसे तो अलु अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखत भोशना थी लेकिन शायद खुद अलु के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दरसल साउथ के पेमस प् प्राइस था जो कि कुछी समय में अलु के फैंस के लिए इतना बड़ा शौक बन गया एक्चिली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनाउंस्मेंट की जिसमें पुश्पा वेनु स्री राम की आइकन पुश्पा 2 बोया पती श्रीनु डारेक्टिव फिल्म पोरा टाला सिवा की फिल्म और एर मुरुगा डॉस के अपकमिंग प्रजेक्स भी शामिल हैं अब आप सोच रहे होंगे कि आक्टर के पास इतनी फिल्में होना तो खुशी की बात है लेकिन इस अनाउंस्मेंट ने आक्टर को मुसीबत में डाल दिया पहला कारण तो ये क आक्टर्स अक्सर अपनी फिल्मों की अनाउंस्मेंट यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्द ही शुरू होने वाला हो या हो चुका हो प्लासिस लिस्ट में एर मुरुगा डॉस की फिल्म भी शामिल है जिसे अलू ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था जिसके बाद इसके लिए राम होथी नेनी को अप्रोच किया गया था अब पूरा सिने वर्ल्ड और मीडिया इस अनाउंस्मेंट के पीछे के मकसद को जानना चाहता है कि क्या ये प्रेड्यूसर्स को आक्टर की अवेलेबिलिटी के बारे में बताने के लिए एक स्टंट था या फिर बाकी अक्टर्स को कॉम्पिटिशन देने के लिए जिनकी आपकमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है अब दर तो यही है कि कहीं स्टंट का अलू के करियर पर बुरा असर ना पड़े और लोग उन्हें लाइम लाइट और दिखावे के लिए डेस्परेट ना अपनी राएं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना पिल्कुल ना भूलें और फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जिए वीडियो को आकर तक दे नेदेशित मूवी है जिसको एक पान इंडिया रिलीज मिलने वाली है और खास बात यह है कि इस मूवी की लीड रोल में हमको अल्लु अर्जुन नजर आने वाले हैं वैसे तो अल्लु अर्जुन का फैन बेज इंडिया में कफी समय से पूरे भारत भर में फैला हुआ है लेकिन हाँ इसका हाइस प्रपोर्शन साउथ के दर्शकों को जाता है और शायर इसी प्रपोर्शन और इसी रेशियो को चेंज करने के लिए अब फाइनली अल्लु अर्जुन अपनी प्राबर आने के लिए प्रभास के ऊपर चड़ना पड़ेगा अब मैं जानती हूँ आप काफी कन्फ्यूज हो गए होगे लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगी आपकी कन्फ्यूजन दूर होती जाएगी इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें तो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपको अपने चानल बॉलिग्राट स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी दोस्त मिनाक्षी और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलू अर्जुन की अपकमें पानेगे रिलीज वाली मूवी पुष्पा के बारे में तो दोस्तो जैसा की आप जानते ही हैं कि पुष्पा रेट सांडल बॉट की स्मगल की कहानी होने वाली है जिसमें अलू अर्जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाई प्रोफेशन होंगे वहीं पर वो एक स्मगलर बाई क्राइं होंगे और इसी ये मूवी का जादा तरपाट उनको पकड़ने में और उनके चुपने और भागने के लाजवाब तरीकों को दिखाने में ही निकल जाएगा अब खास बात ये है कि बॉक्स ओफिस पर बाकी कॉंपेटिशन और क्रिटिसिजम के साथ साथ उनको एक बहुत बड़ी टकल मिलने वाली है प्रभास की मूवी सलाज से तो दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं पुश्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन प्रिटिसिजम या बॉक्स ओफिस पर आई और कोई मूवी नहीं बिल्की प्रभास की सलाज से होने वाला है इन दोनों फिल्मों के बीच में काफी ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमन हैं पहली बात तो यह एक की दोनों के दोनों साउथ के बहुत फेमस आक्टर्स हैं और बॉलेवर्ट में अपना नाम जमाने की फोश्रिश में हैं वहीं दूसरी तरफ यह बात भी सामने आती है कि दोनों की मूवी साउथ इंडास्टरी से बिलॉग करती है लेकि सिम्मिलारिटी इसकी लंबे लिस यहीं खतम नहीं होती दरसल दोनों मूवी की शूटिंग तिलांगना में हुई है और तिलांगना के एक ऐसे जगह पर जह कि शायद सलार में भी हमको कुछ ना कुछ स्मगलीन से रिलेटेट जरूर मिल जाए अब अगर वहीं बात करें सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अभी ऐसी है जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोशिश फैर रही है तो दोस्तों अब ऐसा नजर आता है कि फाइनली फिल्म के मेकर्स मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थियोरी और वाली ओपीनियन से निकल कर रियाल्टी को हिट कर रहे हैं और अब जाकर ऐसी मूवी बना रहे हैं जिनमें अक्चुली मरना मारना जायस लगेगा हाला कि सबसे बड़ी बाती है कि फिल्म की रिलीज कैसे रहेगी और गॉक्स ओफिस पर वो कितनी टकर दे पाती है प्रभास की मूवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से जादा हिट करना पड़ेगा अपने मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टानर्ड पे करेंड़ी आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियन्स अब हीरोस को सरफ हीरो के क्यारक्टर में नहीं देखना चाहती उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करेंटर को एक्स्टोर करने का मौका मिले और सबसे खास बात यही है कि तीनों मूवी में कही ना कहीं ये तीनों नेगेटिव करेक्टर होने वाले हैं जिनके एक्स्टोरेशन के उपर ही मूवी गूमने वाली है अब इतनी सारी सिमिलारिटीज और आज पास की रिलीज डेट तो देखना होगा कि किस मूवी को क्या सा ओपिनिन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्ट स्मगलर काताज तो दोस्तो आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद लाइन हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें कैसे एक बार फिर पुष्ट पाने लिए के जिए इंस्पिरेशन क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिग डाइस टूडियोज में पुष्पा अलु अरजुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलु अरजुन तो रैट सैंडल्वोड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलु अरजुन और रश्मी का मंदाना की जोडी को एक साथ देखने को मिलेगा अलु की दूसरी फिल्मों से बिल्कुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अफ़तार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर में टिकेट बिकती हैं और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिकने का इस बार उन्हें रग्य दवदार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिल्कुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उभरी एकसाइट्मेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइट्मेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजे हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसेंटली जुड़े आक्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मिका मंदाना के डाय हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस नियू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफीशल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ओफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रडियूस किया गया है जैसा की वीडियो में बताया गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियन्स को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बलकि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़रा रही है ऐसा हम नहीं कह रहे बलकि ये इस न्यूस से इंप्रेस्ट फैंस का मानना है उनका कहना है कि फाजन और अलू अरजन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता गभी एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आँखों से भी एक्टिंग कर सकते हैं अलू अरजन के फैंस वाकळी लगी हैं कि उन्हें इन दो सितारो की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमिक में बताए कि आप इन दोनों की टक्डर को देखने के लिए कितने एक्साइटिन है और अगर आपको पुष्पा और केजियर से बीच जब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलु अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर रही इस फिल्म में नैशन क्रेश रश्मे का मंदाना को एक रीडिंग लेडी का कास्ट किया गया है इस फिल्म को लेकर ओडियंस में जितना क्रेश है उतना ही तनाव ही है तनाव इसका कि केजियर सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंट को औरी दर्शुकों के सामने रखे जा चुके है लेकिन एक बार पिर क्यों इन दोनों के तक्रार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी वीडियो को पूरा जरूर देखिए को और अगर आपको मारा वीडियो पसंदा है तोसे लाइक शेय करना भूकरना बूलेगा हमने अपने पिछले ही वीडियो में आपको पुश्वास में जुड़ी एक एहम खबर दी ली कि इस फिल्म के लिए जाने से फिर एक बार के जिए फैंस और पुश्वा फैंस आमने सामने ख़रे नजर आ रहे हैं जैसा कि आप सब लोग जाते हैं कि के जिए के सक्सेस के तीछे म्यूजिक कंपोजर भी पसरूर का स्पेशल कॉंट्रिशन था जिनकी कॉंपिशिशन ओडियन्स पो इतने पस और चानता चाहते हैं कि दोनों मेर बहता है जिहां आप सोच रहées होंगे कि गाने से सभी फिल्मों में होते है इसमें केजी एक्छिय पञेशन क्या है लेकर आपको बता दे ग काना दी एस पी — देलिखा है वह पिल्म में अलु अल्डू अर्चुन के क्यारेक्टर को एक्स पसंदी किया था और आज भी कई बार किसीने किसी स्वाइग वाले विडियो से रहे वो गाना सुनने को मिल ही जाता है इसी कारण से लोग जानने के लिए बहुत इक्साइट है कि पुष्पा का यह गाना केजी है कि गाने को टक्तर दे पाएगा या नहीं आपको इस बारे मे अपनी और कर रखी है इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैंस का बेता हाशा प्यार मिला जिसमें अलो अर्जुन के रगड लोग को तो खास तोर पर काफी एप्रीसियेशन्स मिली फिल्म एक अक्शन त्रिलर होने वाली है जिसमें रेट सैंडल वुड की स्मगलिंग की कहा नहीं दिखाई जाएगी फिल्म का क्रेश औरड़ी अपने एक्स्ट्रीम लेवल पर है पर मेकर्स इसमें और तड़के लगाने की फिराक में हैं अब क्या निया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको य डांसिंग सूपरस्टार अलू अर्जन हो जिसका एक स्टेप भी सेंसेशन बन जाता है तब तो फिल्म के गानों पर ध्यान देना उतना ही जरूरी होता है जितना की पूरी फिल्म पर और इसी खास जिम्मेदारी को निभाने के लिए मेकर्जने फेमस म्यूजिक कंपोजर देवी शंक प्रसाद के दर्वाजे खटखट आए हैं खबरे आ रही है कि देवी शंक प्रसाद ने हाल ही में फिल्म में अलू अर्जन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सूकुमार और अलू काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं ये सौंग जलाए के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बता दे कि देवी शंक का प्रसाद इससे पहले भी अनंदम कालू सुको वालनी मन मधूदू वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉमपोजिशिशन इंडास्ट्री को दे चुके हैं जि यही कारण है कि सुकुमार ने अपनी पैन इंडिया फिल्म के लिए इन्हें चुना क्यूंकि इस काम के लिए ऐसे कंपोजर की जरूरत थी जिसकी धुन किसी भी इंडास्ट्री के बैरियर्स को हटाकर पूरी इंडिया की ओर्डियंस पर एक चैसा ही इंपैक्ट करें जहा तो देवी शंक प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंपिनेशन समझा जाता है लेकिन रीसेंट सोचल मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंक प्रसाद के कंधों की जिम्मेदारी और भी जादा साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आप हमें जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आप इस धमाकेदार गाने को सुनने के लिए कितने एक्साइटेड है और साथ ही साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चानल अबतार के बाद अलू अर्जुन के इस नए रफ लुक ने मानो लड़कियों को घायल कर दिया और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो स्टांडर्ड ही रेस कर दिये हैं वैसे भी अलू का नाम भारत के सबसे हांसम आध्यों में लिया जाता है और उसकी उपर से उनका ये रफ लुक तो ना जाने कितने लोगों का पत्ता कार देता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस लुक के पिछे छुपा असली टालेंट कौन है नहीं वो यहीं हम बता देंगे तो दोस्तो ये चीज तो आपने नोठी की होगी कि हम कई बार आक् किता पच्चन ही थे लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई मेहनत को रगनाइस करना हम अक्सर भूल जाते हैं लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि ये बॉलिगाट स्टूडियोज की नगरी है यहां किसी की भी मेहनत अनकही नहीं जाती और इसलिए आज हम इस रात से पर किती शील्स सिंग का देन है जी हां दोस्तों अगर आपने पाद्मावत में खिलजी के लुक से खौफ महसूस किया था या फिर हैदर में शाहित के लुक पर तालियां बजाई थी या फिर बाजी राव मस्तानी पाद्मावल जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने के लिए मेक अप टूटोरियल सर्च किये थे या फिर सौन आउट में रिशी और अमिताप सर का लुक देखकर आप भूली गए थे कि लोग असल में दिखते कैसे हैं या फिर गंगुबाई काठ्यावादी में आल्या की लुक को देखकर हैरान रह गए थे तो आपको बता दे कि आप अंजाने में पृती शील के ही टालेंट को सहार रहे थे जी हाँ दोस्तों ये सारे के सारे आइकॉनिक पिक्चर और उनके ये आइकॉनिक लोग उन्हीं की देन हैं इतना ही नहीं मॉम, हाकरे, शिवाई, हवाईजादा, हाउसकुल 3, बाला, पंगा, अंदादुन, शिचोरे, मुल्क, पती-पत्नी और वो जिसी कई ऐसी फिल्में हैं जिनके एक लंबी लिस्ट साथ हो जाएगी अगर हम उनकी टालेंट की बात करें तो, अब आप इन सभी लुक्स को याद हीजे और हमें ध्यान से बताईएगा कि आपको कौन सा लुक बेस लगा था, में डेब्यूट, नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका अपने यूट्यूब चानल बॉलेग्राट स्टूडियोस के एक फ्रेश नए वीडियो में, मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त शुती, बाहु पली के बाद मेगा ब्लॉक बस्ट हिट मूवी वैकुंता पुरा मु अपन इंडिया मूवी नहोने के बावजूद 200 करोर का कलेक्शन किया था, अलू अरजन की पॉपुलारिटी और उनकी लास्ट हिट मूवी और उनकी अपकमिंग फिल्न पुष्पा राज को लेकर वो काफी ज्यादा तर्चा में घिरे हुए हैं, अलू अरजन का न्यू र पड़ाया था कि इस मूवी में विलन की एंट्री फर्स्ट मूवी पार्ट के आखिर में होगी, जिसने जाहिर होता है कि शायर मेइन अक्शन फिल्म को सेकंड पार्ट में दिखाया जाएगा, मगर बावजूद उसके फर्स्ट मूवी पार्ट के ट्रेलर में काफी यह बात भी काफी ज्यादा सुर्खियों में वहीं इस फिल्म की ग्लामिरस आक्ट्रिस रश्ने का मंदाना एक फॉरिस्ट ऑफिसर के रोल में नजर आएंगी और साथ अलु अर्जुन की लवर का रोल भी निभाएंगी इस फिल्म की शूटिंग साउट के अलगला लोकेशन में की गई है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अलु अर्जुन को पुष्पाराज मुवी में चिट्टू डालेक्ट में फिल्म के सभी डायलोग्स बोलने हैं जिसके लिए अलु अर्जुन अलग से एक लांग्विज इक्सपर्ट से ट्रेनिंग ले रहे हैं ताकि वो सही तरीके से अपनी डायलोग डिलिवरी कर पुष्पाराज एक साथ तमिल मल्यालम कंड़ और हिंदी लैंगवज में रुलीज होगी रश्मिका मंदाना ने हाली में अपने एक इंस्टराम लाइव सेशन में पुष्पाराज मुवी को लेकर अपने एक्सपीरियंस भी शेयर किया था उन्होंने बताया कि पुष्पाराज में कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो कि फैंस को काफी ज्यादा खुश कर देगा और पहले कभी नहीं देखा गया होगा रश्मिका मंदाना इस मूवी को लेकर काफी ज्यादे एक्साइट भी उन्होंने मूवी की बरते हुए टीम मूवी की शूटिंग कर रहे हैं साथ ही साथ अलू अर्जुन के साथ काम करने में उन्हें काफी ज्यादा अच्छा भी लग रहा है अलू अर्जुन की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि इस वेरी सिंपल एन स्वीट आक्टर उश्पाराज की शूटिं सबी इस ने अलू अर्जुन का बड़े प्यार से मिले और इंटराक्ट भी किया सकेंड वेट के चलते पुष्पाराज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकी है बीच में 28 एप्रुल को अलू अर्जुन न लुक गई थी ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि फिल्म एस पर स्केड्यूल टाइम पर रूलीज कर पाना मुश्किल है तो न्यूज रिपोर्ट के नुसार रूलीज डेट पोस्टपोन भी हो सकती है और दूसरी रूलीज डेट दशहरा फेस्टिवल या फिर 17 डिस किया उन्होंने अपने नौत हिंदी और अधर रीजिन के फैंस के लिए अपना ग्राटिट्यूड इंग्लिश लांगविज में बताया और साथ ही हिंदी में भी उनके कुछ शब्द बहुत-बहुत धन्यवाद और शुक्रिया ने हिंदी ओडियंस का दिल जीत लिया उनक की बॉलेवुड में डेब्यू को लेकर बात चल रही है अलु अर्जुन ने अपने इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि वह अपना बॉलेवुड डेब्यू जरूर करेंगे उनका कहना था कि बॉलेवुड हिंदी इंडस्ट्री काफी मैसिव है और उससे काफी अरफी ऑपना वेस्टिय में अपना देश ब्रॉम को काफी ज्यादा पसंद ही जहां बाकी तेलववू एक्टर्व में रहना पसंद करते हैं ऐसे में अलु अर्जुन हिंगी फिंस में काम करने के लिए काफी ज्यादा एकसाइटिड है उनका कहना है कि हर किसी की अपनी च कमर आने के लिए फिलाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल ही वो बॉलिवुड मूवी में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पड़ी हैं मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई अलू अर्जुन को पहले अर्जुन रेड़ी में कास्ट करने के लिए जिसके लिए उन्होंने मना कर दिया था उन्हेंने कहा था कि ये रोल उनके लिए नहीं है आफ्टर आट अलू अर्जुन की अपकमिंग मूवी पुष्टास बात बताएं तो दोस्तो शदा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और एक पुरी कोशिश करते हैं कि फर्फिन ब्लॉग बस्तर साथिए अब कुष्पा की ही बात कर लेकिंगी फैंस करीब दो साल से इस पिक्टर का इंज़ार कर रहे हैं जब से इस सिन का पहला कोई से रिलीज किया गया था आने वाले दिनों में कुष्पा कर च्ट्रीडर भी रि पहाद फजिल नज़राएंगे साथ ही इस फिल्म को डायरेक्ट करना ही इसको तुमार तो सब कुष्पा आज इतने जादा लाइन लाइन में इसी लिए भी है क्योंकि इस फिल्म में बीड गौर पर अलू अर्जिन नज़राने बाले हैं और अलू अर्जिन का स्टार्डम ही कुछ ऐता है कि उनकी हर फिल्में लगातार चड़का में बनी रहती है अगर कुष्पा स्टेस्पुल होती है तो उसका कुछ प्रेडिक अलू अर्जिन के मैसिफ पॉपुलारिटी को भी जाएगा आज तो मिस्पीरियों में बात करेंगी कि आखिर कैसे अलू अर्जिन साउथ के सूपर स्टार बन जाए और क्यों उन्हें साउथ का स्टाइट यंग आइकिन कहा जाता है अलू अर्जिन ने जादगर काम साउथ इंडस्ट्री में ही क्या है अभी तक वो बॉल्वूर्ट की पीसी फिल्म में अपना डेब्यूट करते हुए नहीं दिखे हैं ज में बच्षण से ही आक्टिंग और डांजूं का शौप रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आडविटाइजमेंट्स भी मिलने रहे इसके बाद अलू अर्जिन को उनकी टेहली फिल्म में ली जिसमें ने लीड के डार नभाया था और बोध ही गंगों की गंगोंत्री ट्री पिक्चर लोगों को काफी पसंद आई और इस पील्म में अच्छा काता बष्म भी किया अगया लेकिन चयों के ब्यद करेयर के हमाले आरेया पिक्चर के बार अलू अर्जन को कई अवर्ड से नवादा किया था जिसमें फिल्फेर अवर्ड भी शामिल है। अब बात करते हैं कि आखिर अलू अर्जन को साउथ का स्टाइलिश सूपर स्टार क्यों कहा जाता है। तो दोस्तो मैं आपको बता दो, साउथ इंडस्के में जितने भी चेहरे हैं उसमें से अगर इसी के लुक्स को सबसे जाता अप्रेसियेशन मलता है तो वो है अलू अर्जन, खास्तोर पर उनकी ड्रेसिंग स्टाइल को लोग काफी पसंद करते हैं। दोस्तो हम सभी जानते हैं आने वाले दिर्णों में अलू अर्जन की फिल्म पुष्पा रिलीज होने वाली है। अलू अर्जुन की मोस्ट अवेटेड अपकविंग मूवी पुषपाराग जिसे सुकुमार ने जरेक्ट किया है चल ये थीटर्स में अपना कमाल दिखाने वाई है बावजूद इसकी ओडियेंस अपनी एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं कर पा रही है इस मूवी से रिलेट फिल्म इंडस्ट्री के टॉप मैंबर से चुरी मीट है फिल्म प्रोडूसर ने अपने लेटेंस इंट्यूव्यू में ये बात कंफर्म करी है कि फिल्म को दो हिस्टों में विलीज करा जाएगा ऐसा करने के बड़ी वज़े ये है कि फिल्म की स्चोरी में बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा और इस पैन को एक मूवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुम्किन नहीं है इसलिए हीरो और डारेक्टर ने साथ मिलकों ये डिसाइर किया है कि फुष्पा को दो पार्ट में रिलीज किया जाएगा क्या आपको भी ये कुछ सुना- जी हाँ बिलकुल सही सोचा आपने मेगा ब्लोकबस्टर बाहु बली मूवी में भी यही हुआ था फर्स पार्ट में भी बहुत बड़ा स्पैन होने की वजए से फिल्म को दो पार्ट में रिलीज किया गया फिल्म के आखिर में फिल्म की बैक स्टोरी लाना और पूरी स्टार के पास हो ऐसे में देखना दिल्चेस्ट होगा कि आखिर कितनी बड़ी स्टिस इस मूवी को मिल पाती है लेकिन जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि यह मूवी एक पैन इंडिया मूवी होने वाली है तो सोचने की बात है कि जहां साउट सोंग में इतने बड़े स्टार क ठाइर किया जा रहा है ऐसे में क्या सौंग का हिंदी में भी कोई डव बर्जन या निव हिंदी सौंग भी लॉंच त्या जाएगा अगर ऐसा होता है तो इसे मूवी का हिंधी ओडियंस के साथ काफी गहरा कनेक्शन बन जाETवा अब ऐसा करने की एक वज़े यह हो सकती है कि अलु अर्जुन वैसे ही अपने हैंसम और डैशिंग लुक के लिए काफी पॉपुलर है और उनके हैंसम होट लुक और परस्टालिटी एक आम बात हो गई है एसे में उनके पोस्ट्रों में वही सेम लुक दिखा कर ओडियंस के भी चितना प्रेश पैदा नहीं होता टॉलेवर के मोस्ट टैशिंग स्टार अलु अर्जुन अपनी अपकमी मूबी के लिए काफी जाबा इसाइडल है और पूरी ट्रेलर में बहुत जादा इपूश है जिसे पिल्म की पूरी टीम काफी साबा खुश है तिर के रिलीस पेहले ही इसनी बड़ी काम्याभी मिलना साउं इंड़्स्ट्री के लिए एक आम बात होती ही जाए ज्यार होता है मुवी के ट्वेलर में कोई डाइड़ नहीं है सिर्फ अलु अलु अर्जुन के एक्शन पीन लुक और फाइजिंग सीक्वेंसे ने काफी तहरका मचा दिया इसनी कोव मेरे रहु फॉर्स्ट्री शूट किया गया है जहां हाइप पुलिस कोस्ट और कम्प्लीट सेक्योर् और कने लिए लुखने करिये तुष्पाराज की क्यामरा हैंलिंग के थawa कि अपाटिया गया है पॉलिछ खॉलिश्स ब्हूर्स्ट्री करेए मेर क्या पुलिज कम्प्रम्न होफ हैं मिड्रस्रॉद्ट अप इंड्या मेर में टी की शीराम उफ कौनं कई नार के इंप्रेस्ट हो करी सुकुमार ने अपनी अपकमिन फिल्म पुष्वाराज के लिए निम्प फायर गिया मिरस्वार भी फिल्म में हिस्टा बनने का यह मौका पाकर खुश नजर आ देगी और पैंस भी ये खबर सुनने के बाद काफी जादा खुश करें लेकिन ये विए इस सब्सक्राइब करने के लिए काफी ज़गा एक्साइटर थे और ये एकसाइटर मेरस्वार के एपर्ट्स में भी देख रही थी ट्रेलर लॉंच के दौरान ने फिल्म की काफी तादीश की चीज़ी थी और फिल्म के हर इविन का चाहे वो फिल्म शुरू करमे से पहले हो या पिर कई पूजर सरेमनी हो या फिल्म का सेलेब्लेशन की ना हो उसका हिस्ता जरूर बते भी जिरू सौ तैलिगों इंटर्शी से अटाच हो चुकी लेकिन अब उन्हें जाना पढ़ रहा है इंटरनाशन ट्रावल में सेस्टी बनी रहने के लिए इससे लिए स कामरामान इस लेवल को मैच कर पाएगा तैलिगों सेलेब्लेशन में आज पर पॉर्ण सिनमातोग्राफर्स को अप्रोज करने के चैन्ज चल्गा जिसे फिल्म की विर्टन क्वालिटी और तामें इंगेशन पर सामें आतू है अभी सब्सक्ति इरोपियों पॉर्ण सिनमा अपने इनंचन के बात से ईंचने में स्थिनमी मचा रखी हो तो कभी फिल्म का विल्म कभी फिल्म के दो पाट्स तो टभी फिल्म का गाना पिल्म आयदिन किसी ना रोन हेहले हैं इंसारीपलेशन की इन्फोली विडियो mendels देगली चुके हैं लेकिन आज हम वो बेसिक इंफोमेशन शेयर करेंगे जिसना जवाब तो सब चानना चाते हैं लेकिन पता किसी को नहीं है ऐसी कौन सी सीक्रेट खबर जान दे करें हमारी वीडियो को एंग तक देखें और अगर आपको मारा वीडियो पस लाइप उसे लाइप और शेयर करना बिल्कुल नहीं हुदे जबसे को इनकी अनाउंसिर हुए एक सवाल में सब के मन में बहुता देखें आपे फिल्म का नाम कुछ और क्यों नहीं है क्या इसके पीछे कोई स्रीक्रेट वज़ा है इस बारे में कई क्योरी देखें कुछ के अपॉड़ी कुछ पर फिल्म में अर्जुन की मां का नाम कुछ पर हो सकता है जित्सों बहुत प्यार करते होंगा और उजिती बहुत के बाद में इसलिए हमकी यादों को हमेशा अपने साथ रखने के लिए उन्होंने अपना नाम कुछ का कहना है कि क्या पता ये लीडिंग लेडी रश्मेका का नाम सेखुलेशन की हट तो तक तक होगी जब उन्होंने कि ये कहां कि क्या पता डिरिक्टर सुपरमॉर राजश्कृता के बड़े फैन इसलिए लिए लिग नाम रस दिया गया यू नो कुछपा आइखुली इस नाम के फीचर बड़ा ही सिंपर का कारण है जितना डीप में जाकर फैंस के सोचा उतनी मेहनत मेंकर से नहीं की फिल कहानी इस किर्दार के इस किर्स दूही दी बता दी कि इसके पहले पिल्स का नाम सेशा चलम रखा जाने बाला था क्योंकि ये पूरी कहानी सेशा चलम में प्रॉमिन स्मगलिंग पर पेश है अगर ऐसा होता तो खुष्पा और केजियर्ट में एक और सिमिलार्टी हो जाती क्योंकि KJF का भी ये नाम इसके रखा गया तो क्योंकि पूरी कहानी इस पर पेश थी केजियर्ट पर कितका राज होगा शायद इसी चीज को वोई तरने के लिए शुकमार ने सेशा चलम को फुष्पा कर दिया इसके फिल्म का टाइटल काफी क्याशी भी हो गया और और कि अजिए तो हमारी इसके लिए बेहत खास हलो नमशकाराद आप सब्सक्राइब सभी का बाली क्राओ स्टूडियोज में अड़ में हूँ आपके साथ हनुश्कतियागी तो दोस्तों आज बात करेंगे आज की पहत ज़दा फेवरेट और मो स्टाइलिशन डाशिं आक्ट और अलु अरजुन की most anticipated movie पुषपराज के बारे में दोस्तो पुषपराज का टीजर जब से release किया गया है और अपने बोधे पर टीजर के successful launch पे जब से अलु अरजुन ने अपने नौध इन फैंस और अधर स्टेट फैंस के लिए English में speech देते हुए और Hindi में उनके लिए कुछ शब्द कहते हुए उन्हें धन्यवाद कहा है और इतने support के लिए उनके शुकर गुजार हुए है तब ही से ही दोस्तो नौध साइड में भी अलु अरजुन का crazy दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है दोस्तो अलौ अर्जुन के upcoming is drama action film में सूकुमार और उनके music composer देवी श्रीपरशाद के साथ उनका coffee time बाट collaboration हुआ है इससे पहले सूकुमार और अलौ ने साथ में दो blockbuster movies करी थी जो की की आर्या और आर्या का second sequel आर्या 2 और ये बास सभी जानते है कि stylish actor अलौ अर्या मुवी ने रातो रात सूपर sensation बना दिया था दोस्तो पुषपराज को लेकर हर दिन एक market में नई अवा सुनने को मिलती है मुवी की story line एक real life incident पर based है recently आ रही खबरों के अनुसार अलौ अर्या इस मुवी में डबल डॉल करते हुए नसर आ रहे है जी हाँ दोस्तो सूर्सिस की माने तो जहां अलौ अर्या कर्दार smuggler के रूप में नसर आएगा तो वहीं दूसरा कर्दार business man के तोर पर दिखाया जा सकता है अगर दोस्तो पुषपराज के नए और पुराने पोस्टर को देखकर अलौ अर्या ग्रॉप्स पर उनके डबल डॉल होने की assumptions लगाई जा रही है ट्विटर पर एक पोस्टर को लेकर एक फैन ने अलौ अर्या जबल डॉल होने की बात कही थी जिसमें असले डॉल तक पहुंचने के लिए पुलिस वालो ने एक नकली उसी के जैसे दिखते हुए दरीब आदमी को उनकी डांग में डॉन बनाकर बेज दिया तो दोस्तो कुछ ऐसी ही खानी इस बात पुछ पर आज में रिपीट तो नहीं की जाएगी स्टॉंग यूमर्ज की बात की है कि अलु अर्जन का दूसरा रोल आसब बिसनिसमैन होगा अब दोस्तो हो सकता है कि उस बिसनिसमैन की सच्चाई पता लगने के लिए लौरी ड्राइवर अलु अर्जन को बिसनिसमैन बनाकर माबेज दिया जाए जहांसे उनके दंडे को और अब दोस्तों रियूमर्स में कितनी सच्चाई है वो तो अब फिल्म मेकर्स प्लेयर करेंगे तब ही पता चलेगा वंडर मुवी रिलीज होने का तब तक इंपजार करना पड़ेगा सबीक और दोस्तों इन सबी खबरों से अलु अर्जन के फैंस का अफिजाद एक्साइ इसले साउथ में देगा जा सकता है कि अलु अर्जन की फैंस काफी जादा बड़ी है अपने क्लोस फ्रेंड और साथ ही साथ उनके फैंके फिंडरल में वो खुद उनके घर गए थे बॉलीवड सार्स आक्टस के मुकाबले पने फैंस के साथ ज्यादा के रहते हैं और यही इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स प्रेल रहे थे सब अपने अपने तरीके से कहानी एज्यूम करने लगे थे लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू शुरवात में अलो अर्जन के रोल में नगजर आएंगे अलो अर्जन अपनी अपकमिंग फिल्म पुषपा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके हैं कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हैं अलो अर्जन के अपकमिंग फिल्म पुषपा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलो अर्जन हमें सीधा बड़े परदे पर नजर आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर बॉला मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलो अर्जन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगी जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो यह बहुत जादा सूपर हिट रहेगी क् कि जो हिंदी ओडियंस बार-बार इन्हें खबरे देनी पड़ती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियंस के लिए स्पेशल ही अलो अर्जन मेहनत कर रहे हैं क्योंकि दॉर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लेकिन फर्स टाइम हो रहा है तो अलो अर्जन ने पूरे जान जोग दी है एक पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथी जितने भी ये बॉलिवुट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू द करने वाला है दोस्तों ये बात वहांकर बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मी का मंदाना इसमें निजन आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लि है तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक हिसाब से लगाया जाए और सैंडल वुड जो लकड़ी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगी अलु अर्जुन उनके तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का ये एरा है जिसमें कि अलु अर्ज अर्जु के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे कि अलु अर्जुन का लुग जो की कर्ली हैर उन्होंने केरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रही है उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़्या अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का ये जरूर बताइए और ये नौर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बोक्स ओफिस के लिए आज से नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राय जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुष्पा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुष्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियोज मैं हूं सोनी का जवाल बात करेंगे साउट के स्टाइल स्टार अलू अरजुन के जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुष्पा और बहुत ज़्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोक शेयर किये गए हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो गई थी इस फिर्म को सुकुमार डैरेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंगे कड़ी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते है इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीज की जाएगी और पहली बार अलु और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीज हो रही है उससे 60 करोड यह उक्युपाई कर ही लेगी इतना कलेक्शन यह कर ही लेगी खाली हम तो 20 करोड का यह ओवर सीज कलेक्चन करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से Lifetime कलेक्शन की हम बात करें तो फिल्ड वाइड 800 करोड की कमा अ पूश्पाग कर लेगी इससे जादा भी mineral को से तिनसीं करोड का लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो पांसो करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जाधा भी हो सता है क्योंकि अलु अर्जुन के जो फिल्मे हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइट भी उनकी फैन फॉलिंग और फैन फॉलिंग काफी तग्री है इसके लावा उनकी अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दज़र आने वाली हैं और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तो इतना तो ये तैह है कि ये फिल्म धमाल ही मचा पाएग तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंदुजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली हैं रश्मी का दार्शकों को क्या इस नए किर्दा से बदल चाहिए अभी नीतरी की च्छवी और क्यों एक बार फिर अलो अरजन की फिल्म पुष्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राफ स्टूडियोज में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुष्पा से जुड़े कुछ लेकिन जल्द ही अभी ग्लामर डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो दश्मे का जल्द ही अलो अरजन की हिरोईं बनने जा रही है दोनें की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर शक है पुशल फिल्मी के पूचर्चे में रहा है अलो अरजन जिन बच्पन में ही अपना अक्टिंग करियर चिरंचीवी जैसे बड़ सताहें के साथ याजी न नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नीतरी चौबिस साल के सभी नीतरी ने अपनी पहली ही फिल्ग किरिक पाचली से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बावो के साथ सरीलेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉग बस्टर फिल्म में दी फिल यह उन्हें नॉन ग्लामरस रूप में दिखाया जाएगा रशमिक और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंधरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखींगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल फ्रीनिंग भी ले रहे हैं वहीं के जी कपूर की अगामी फिल्म जौसी में ब्रुनाल ठाकों से पहले रशमिका कुफल में ब्रुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी है सुन्दर और चालें मस्तानी और पदमावत में दिपिका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजे लीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रशमिका पर आकर रुग गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीशक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपरिक फिल्म आरिया कर चुके हैं और पुश्पा को मैठी मेकल्स बैनर्स बेरूल के कर रहे हैं और जो अलू आरजुन और डारेक्टर को औरेक्टर को अचला शिवा के साथ फिल्म हाश्पाग A21 से भी जुड़ गए है फिल्म पुश्पा डारेक्टर सूकुमार, अलुवारजन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद है जिन्होंने कई तेलगो हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की रामचरण के साथ हिट फिल्म रारंच थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरान म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वहीं फिल्म से जुड़ी खास बात ये है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच की अज गया था अलू अरजुन स्टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस ने पॉजिटिफ पाया गया स्टैरर पुश्पा फिल्म की स्टोडी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साउथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इंस फिल्म के साथ तेजी से पॉप्लिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेंड़ जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वह सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्द मेटर चुके हैं और कई केसस में तो बॉली उट से बड़िया कॉंटेन्ट परोस रहे हैं हर तपके से जुड़े लोग अब साउच सिनेमा की तरफ देखने लगे हैं और इसकी बदोलत साउच स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके हैं पर इधर उध इस त्रेलगो फिल्म की एंटिसिपेशन आस्मान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लॉरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इस और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आये डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्ज में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लोट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैनलूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अरजुन और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉनफ्लिक्ट होगा अरजुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फॉरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लिशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फॉर्स में इसलिए अलु अरजुन खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चला अपने फॉर्स प्रोजेक्ट पे काम करते हुए तो एंड में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हाल के साथ स्टोरी समाप बस यही नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपके एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनमदिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत अपने सूपरस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनमदिन के मौके पर अलग-अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की और लुक के पीछे मेकप आटिस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशील सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के लिए और जीट चुके है और प्रतिशील ने हैदर, मॉम, 102, नौट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारी फिल्मों में म जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अनौंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहारी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नज कर दिया है कि उनकी फिल्म पूस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलहारी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे है और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ अलो अर्जुन ने से कैप्शन दिया है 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 पुष्पा लोडिंग इन थीटर स्रॉम 13 ऑफ ऑगस्ट 2021 एक्साइटेड तो मीट यू अल इन सिनेमा इस यार और सिर्फ अलो अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा एक्साइटेड है वो फिर से वही मैजिक क्रियेट कर और इसे डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या टू में भी उन्हें डारेक्ट कर चुके हैं फिल्म है अलो अर्जुन के अलावा आपको विजह सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाकान नजर आएंगे और एक्ट पर आधारित है फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी ये दक्षरी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहारी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें सेतु पती और अलू और जुद एक दूसरे के आमने सामने होने वाले है यानि कि खदना के अक्षन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कमें सेक्शन में जरू बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को ये चटपिटी वीडियो में हुष्टियार होना आपकी आज की होस्ट और आज अंबात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंदियन तेलगू लैंग्विज एक्शन फ्रिलर फिल्म है जुसे डारेक्टर अलेका सूकुमार ने हैं सूक जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती बाबू प्रकाश राज धननजे सुनील गिरीश उठमन और वेनिला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थ फिल्म पुष्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू तमिल मल्यालम हिंदी और कनेट वर्जिन में डब्ड किया जाने वाला है जैनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था महेश बाबू के साथ ल बाद में अलु अर्जुन ने प्रोजेक्ट साइन किया सुकुमार के साथ उनके फिल्म में अज लीड अक्टर काम करके सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेड सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लॉंच किया गया था अक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डारेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था के एथी रापिडली फॉल्स पर फिल्म पुष्पा का फर्स्ट केडूल के में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड-19 पैंडमिक ही वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टांट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतु पती बहुत चचचा में थे एंटेगनोर्जिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशू की वज़े से कंड़ा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो दो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रैस वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम ज इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉबलम है सर बारता ज्यादा हूं किंता कम हूं गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए सर मैं ऐसा ही हूं भूख लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जी भर सूता और गुश्सा आता है तो प्रूख कर लगता कर बारत कर बते हैं रहादिंग है चेंव ये स्वेंट कर लगत खास्से प्रॉबलिभाव。 हैं प्रेओिंग लगता हैं ऊ euरा हुवे Rodriguez क्या पुश्पा से करने वाली है रश्मे का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश्मे का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी पैनल बॉलिग्राश वीडियोज में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने औरिजिनल भाशा के साथ- और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसस राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रिडक्शन करन जोहर के धर्मा प्र प्रभांस की पुपिलानिट इटि की वाजा से उनकी कौने फिल्म साहू को भी ऐग पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली में राधे शाम और आधी पूरुष मैं नाग इश्विन की coherent की फिल्म की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज हुने वाली है उसके बा देवी जया प्राड़ा एश्वर्या राय असिन दिपिका पादुकोन तापसी पनू जैसी को जब नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवर में वही सिल्क स्मिथा सॉंदर्य काजल अगरवाल त्रिशा कृष्णन जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं ह अभी साउथमे विजय की फिल्म Pretसिद्य हो रही है और साथी साथ विजय के साथ नाम आता है राशमिका मंदाना का भी राशमिका मंदाना को पिछले सानल नैशनल टाय्टल मिला ये क्रश पहले दिषल मंदाना रशमिका मंदाना परिपनेwo बड़े- teen heroes के सांग काम प्रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनु ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहोत्रा मगर हाल ही में सिधात मलहोत्रा का करियर इतना स्मूद नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबू पैन इंडिया रिलीज करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहां जा सकता है कि अलू अर्जुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश्मिका कि उस ख्वाइश की वज़ा से चली दोस्तों साउथ फिल पैन इंडिया रिलीज नहीं थी बावजूदी इसके इस फिल्म की सेक्सिज ने उन्हें पूरे देश में सेर्चित कर दिया है अब अलू अर्जुन अपनी अग्ली फिल्म पुष्वा को लेकर बिजी है जो पैन इंडिया रिलीज होनी वाली है इस फिल्म को मेकर हिंबी अब अलू अजुन से जुड़ी एक और जिल्चस खबर सामने आ रही है जिसे सिंकर उनके फ्रेंस का क्रेश साथवे आस्मान पर पहुँच जाने वाला है दसल अलू अजुने हाली ने केजी अफ डारेक्टर प्रशान मील के मुलकात की है वो हैदरबाद में आज प्रशान मील के बाहर स्पॉट किये गए यहां उन्हें देखने के लिए लंबी लाइन लगी थी अलू अजुने वहां से निकलने के बार हजारों फैंस को हाथ लाकर अभी वादन किया अलू अजुने फैंस को इस तरह से उन पर प्यार बर्शानी के लिए धन्यवाद भी कहा जिसके बाद वो आफिस के अंदर चले गए इसके बाद प्ये खबरों का बाजार गर्म है कि अलू अजुन और प्रशानील की ये मुलेका आप किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है इस खबर पे अलू अजुन के फैंस में भारी प्रेस है वल आपको बताते कि प्रशानील की केजियास टूग बनकर तयार है और जल्दी क्येटर में पहुशने वाली है इसके बाद वह प्रभास की आने वाली फिल्म सेलार को पूरा करने की खोशिश में पीटे होंगे फिल्म हिंदिनों स्टेज पर है क्या इसके बाद प्रशान मिल अलू अजिर्शन अग्री फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवाल का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीजे कमिंग बॉक्स में अपनी राइश क्या बॉलिवोड में भी एक सूपस्चा बनना चाहते हैं अलू अर्जुन और क्या बॉलिवोड में अपने कदम जवाने का इरादा है इनका तो आईए जानते हैं अप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पागे तो दोस्तों मेरा आप सभी से एक सवाल है क्या आप सभी ने कभी साउथ इंडियन फिल्में देखी हैं वैसे अगर इस सवाल मुझसे पूझा जाए तो मेरा जवाब होता है हाँ और मुझे पता है आप सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं आधे साउथ इंडियन होंगे और आधे होंगे नौर्थ इंडियन तो आप लोगों ने मैं नौर्थ इंडियन वादों से सवाल कर रही हूँ आप लोगों ने भी South Indian फिल्मे तो जरूर देखी होंगी ना आप सभी को वो भाषा समझाती ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा एंजॉय करते हैं और वैसे हम कई सारे TV चैनल्स पर ये भी देखते हैं तरफ शारुकान के साथ भी देखा है और साथ-साथ एश्वर्य अराय के साथ उनकी फिल्म रोबोर्ट में तो देखा ही देखा है उस फिल्म को भला किसने मिस किया होगा लेकिन जिस तरीके से इन अक्टर्स को साथ में फूजा जाता है उन्हें वो रिकगनीशन उस लेवल कार रिकगनीशन बॉलिवूड में नहीं मिल पाता है दोस्तों आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो यह है कि रजनीकान को पूरे साथ में इस तरीके से पूदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिकलेर कर दी जाती है जी हाँ और साथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस जरा बड़ा है यहाँ पर बॉलिवुड में भी इन फिल्मों को बहुत ज्यादा देखा जाता है तो जब साथ के मेकर्स ने यह देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो उनोंने सोचा कि क्यों ना इन फिल्मों का हिंडी डब करकर रिलीज कर दिया जाए क्यों ना इन फिल्मों को सिनमा घरों में एज हिंडी डब रिलीज कर दिया जाए एसे में हम साउध की इन फिल्मों का मज़ा अपनी चुनी हुई भाषा में अपने पास के नजदी की सिनमा घरों में भी देख सकते हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहुवली फ्रेंचाईज और KGF फ्रेंचाईज ने फिल्मों को डब करकर सिनेमा में रिलीव किया है और यहां तक कि साहु जैसी फिल्मों में हिंदी आक्टर्स को भी लिया गया है साउथ के मशूर आक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करते आ रहे थे वैसे तो उनकी ओडियन्स, तमिल ओडियन्स, सन्नड ओडियन्स यही सब लेकिन अब वो अपने इस तागेट को बदलना चाहते हैं हागी में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने बॉलिवूड की तारीव की उन्होंने कहा कि उन्हें बॉलिवूड एस्पिरेशनल लगता है और यहां तक ही उरी जैसी फिल्म की तारीव लिखी उनोंने कहा कि अगर उनको कभी पूरी जैसी फिल्म ओफर की जाए तो वो इस फिल्म को ज़रूर करना चाहिए यहाँ तक कि उनोंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अरजुन रेड डी ऐसी फिल्मों में वो काम नहीं करना चाहते इसलिए वो अब पुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलीवुड में रिलीस कर दी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितनी तेजी से अलू एंख्ली मारते हैं बॉलीवुड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलीवॡ स्टूडियोज को सब्स्प्राइब करना ना भूलें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदाथ क्या अलू अरचन की फिल्म पुष्पा में होने वाली है और वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं बॉलीक्रास स्टूडियोज मैं सोनी काजयार पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई ये पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहां साल ही में शूर शूरू किया था अलू अर्जुन से से भी बहुत सारी तस्वीर लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्हों और टाइट सेक्यूरिटी कर ली है क सेट से कोई भी तस्वीर बाहर ना जाए वो बहुत बड़ा सर्प्राइज देने वाले है इस फिल्म के जरीए आपको बताते इस फिल्म में अलू अर्जुन का जो लोक है वो काफ़ी कमाल का है अलू अर्जुन के इसमें करली है नजर आ रहे है और चेक शॉर्ट नजर आ नजर आने वाले हैं वो पुलिस का करदार करने वाले है और शायद अलू अर्जुन कैसे बचते हैं उनसे यह सारी कहानी होगी रश्मी का मंदाना अलू अर्जुन के अपॉजट इस फिल्म में नजर आएंगी वहीं आपको बताते अलू अर्जुन की पुष्पा एक प्य से होगा जब ग्रैन एंट्री होगी और इसमें खाली एक जब एंट्री होनी है अलू अर्जुन की उस पर 6 करोड का बड़ा खर्चा किया गया है बहुत ही धमाकेदार इसको बनाया जाएगा इसमें आक्शन सीन्स भी कमाल के होने वाले हैं दोस्तों यानि कि फुली एंट आपको अलू अर्जुन की फिल्म पुश्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में जबर बताएगा फिलहार इसकी शूटिंग चल रही है और अगले साल तक इसे रिलीज किये जाने का प्लान है तो लिखे नीचे कॉमें सेक्शन में कितना इंटजार है पुश्पा का अलू में मशूर वहीं कैसी है पुश्पा की हिरोईन रश्मी का मंदिना की आने वाली फिल्मे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राथ स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुश्पा से जोड़े आक्टरस रश्मिका मंदिना का तो नहीं कंडर सिनेमा की खूबसूरत लोग परिया आक्टरस रश्मिका मंदिना के फांस को उस वक्त सबसे बड़ा सर्प्राइज मिला जब सर्च इंजिन गूगल ने आक्टरस को नाशनल क्रश ऑफ इंडिया 2020 फीमेल घोशित किया इसके साथ लिखा मेरे फैंस वाकई लिजिनरी हैं मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लोगों से इतना प्यार मिलेगा मेरा दिल मेरे फैंस के पास है चौबीस साल की रशमिका दक्षिन भारत के अलावा उत्तर भारत में भी काफि लोग प्रिया है रशमिका ने कंडर तमिल और तेल्गू फिल्मों में काम किया है और रशमिका ने 2016 में किरिक पार्टी फिल्म से कंडर सिनिमा में डेब्यू किया था इस फिल्म में रशमिका की अदाकारी खूब पारीफ की गई थी और फिल्म उस साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई थी जिसमें से एक साल बाद ही 2017 में आक्रिस ने फिल्म के हीरो रक्षित शेटी के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछी महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की ये अभिनीतरी साउथ की टॉप आक्रिसेज में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रश्मिका की जोड़ी बनाए गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रश्मिका साउथ के मशूर अभिनीता अलुअरजुन के साथ दिखाई देंगी फिल्म के स्टोरी लाइन बेहद इंट्रिस्टिंग है और आंधर पदेश की पहाड़ियों में बुनी जा रही है इस एजगाप को बनाए हुए रश्मिका जल्दी जियोतिका के पती यानि सुपरस्टार सिंगहम सूरिया के साथ काम करने जा रही है टॉलिवर्ड अभिनेता सूरिया जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरवाई पोट्रो के सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर रहे है और उनकी 40 सी फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही गोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रहे हैं और फिल्म में सूरिया के अपोजिट रश्मिका मंदना होंगी वहीं सूर्यम महेश बाबू और अलो अरजन टीनों ही शाधिश उदा आक्तर्स हैं अलो अरजन इस लिस्ट के सबसर जवान शाधिश उदा हीरो हैं और एक पिता भी हैं जिन्होंने हाल ही में अपनी बेटी अलो अरहा का जनम दिन पुश्पा के सेट पर मनाया बता दे इस वक्त पुश्प की शूटिंग अंधर प्रदेश में हो रही है और वहीं अपनी पॉपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है लेकिन सारी लेरू निक्की वारू ने में अपने से 20 साल बड़े आक् अपने से चोटी उम्र के हीरों के साथ काम करने पर सवाल उठाय गए थे देखी कैसे समय बडल गया वहीं क्या समय सही में बडल गया या केवल समय मेल अक्टस की समय बडला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुश्पा में विलिन विजय सेदुपती इतने मश्यूर है अपनी आक्टिंग का लोहा मनवाच चुके विजय सेदुपती साउथ के राजकुमार राओ या आयुश्मान खुराना कहे जाते हैं। जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं। एक आक्टिर के साथ विजय प्रडियूसर, लेरिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय तमिल फिल्मों में मुख्य रूप में काम करते हैं। इसके अलावा कुछ तेली गूव, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। अभिनीता को उनके प्रशन सकों और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है। पीजा, सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेटुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया। विजय ने कई अभॉड्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अभॉड्स का सिलसला बरकरा रखेंगे और जल्दी वो रितु हसन के साथ फिल्म लाबम में भी दिखाई देने वाले हैं। तो क्या एक मुख्य खलनाया का अभॉड्स रितने के बाद पुश्पा में विलन का करदार निभाना आसान होगा। विजय सेतुपति के लिए क्या होगा। वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को। हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई होते से लाइप करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिगराथ स्टूलियोज को इस वीडियो के स्क्रिप्स इम्रन रावत ने लिखी है। इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस। दोस्तों क्यों फिल्म पुश्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे से तुपती हो रहे हैं ट्विटर पर बदनाम। आंतर प्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुश्पा की शूटिंग शूरू और क्या इस बार अलू अरजुन से हित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली। दोस्तो अपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या आपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है। लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बन्नी का अफ़तार। जिया दोस्तो अलो अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फोस्ट लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोचल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया। दोस्तो आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालक दल के साथ शूट करने की योजना बना रहे हैं और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को नियमे तद्धार पर गोविड-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है। दोस्तो नेगेटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ फ्रिकेट से संबंद है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है। पर बन रही इस फिल्म का नाम 800 है। ट्विटर पर अब तक लाखो लोग है शाक शेम और विजह से तुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं। दोस्तों लोग विजह से तुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं। वहीं कि इस फिल्म की वज़े का फिल्म पुश्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा। ज़िहां दोस्तों जब फिल्म के सितारे विजह से तुपती मुश्किलों में पसे हुए हैं। दोस्तों रश्मिका को साथ की सबसे महेंगी हिरोईन भी कहा जाता है। और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स देपार्टमेंट ने चापा मारा है। अधिकारियों की जार्च परताल दौरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए हैं। जी हैं दोस्तों कैश के अलावा घर से प्रौपेटी के कागस भी बरामद हुए हैं। कर चुकी हैं रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़े से काफी मायूस थी। लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने फिल्मी करियर से दबा दिया। दोस्तों 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिट शेटी से सगाई रचा दी थी। लेकिन ताल मेला बन पाने की वज़े से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया। दोस्तों क्या गुड़ चाहती हैं अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बन दाना तो बता दें दोस्तों रश्मिका को कोई बड़ा अमीर आदमी नहीं बलकि एक अच्छा इंसान जीवनसाती के रूप में चाहिए। इतनी मेंगाई में अच्छा इंसान मिल पाना थोड़ा मुश्किल है रश्मिका देखे अगर अमीर आदमी से ही काम चल जाए तो अरजुन रेडी बाइक उठाय तयार होंगे। में रश्मिका 2021 की शुरवात नेया लूर्जन के साथ पुश्पा में दिखाई देंगी साथ यूनकी दूसरी फिल्मों में पोगरू और सुल्तान शामिल है। तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटेबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो के ऐसी लगी हमें कमेंट करेंगे। पुष्पा की कथानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी। उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्की जो साबित करती है कि फिल्म को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है। गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलकला पुनम्मी तेरा लगू कथाओं का संग्रह ये किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है। तेल्गू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था। उनकी किताब माय नापू बो मालू ने अमरीकी तेल्गू असोसियेशन पुरुसकार जीता। किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिल्म के निर्माताओं द्वारा अभी तक कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है। हाल ही में चुरिण जीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोरी के लिए दोशी थेराए गया है। लेखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पठकता उनकी फिल्म के संबान थी। वहीं पुषपास, सूकुमार दुवारा लिखित और निदेशिक नई तेलगु भाषा की आक्शन स्रिलर फिल्म है। साथ ही प्रकाश राज और जगपटी बाबू सहायक भूमिकाओं में होंगे। यह सूकुमार दिवाली में रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के कार्ण इसकी रिलीज आगे खिसका दी गई। निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फ़र्स लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रणियों और अलू के प्रशन्शकों के बीच अच्छी चर्चा पैदा की। अब सुकमार की फिल्म में पुष्पा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है। बनी इस फिल्म में पुष्प राज की भूमी का निभाने वाले हैं जिसे मैत्री मूवी में एकस द्वारा बैंक रोल किया जा रहा है। फिल्म का स्केडिूल विशाखा पत्नम में एक विश्य रूप से निर्मित सेट पे होगा। वर्तमाल में पुष्पा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चलता है। फिल्म की कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तेरमुला के पहाड़ी शेतर शेश चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की ज़ाएगी। स्टाइलिश स्टार अलु अज्जु ने अपनी लॉरी जाइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चितुरित करने के लिए पूरी तरह तयार है। इस लॉकडाउन के दुराण रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी, फिल्म के निर्माताओं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वो फिल्म में एक आक्शन सीक्विंस के लिए के लिए 6 करोड रुपे की भारी भरपाई करने वाले हैं। जिस बज़े से ये फिल्म एक काफी एंड सीक्विंस रहेगी। वहीं इस सीक्विंस में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी ना चूट जाए। बना बैक ग्राउंड में 2007 के फिल्म एक चालिस की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी छूटी चलना पड़ जाएगा। मीडिया में एक्टरस रश्मिका मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए काप्चर किया और हमारा लुमान है कि वह फिल्म पुष्पा के सेक की तरफ रवाना हो रही थी। काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पैंडे डियर कॉमरे रभी नेटरी काले रंग की स्टाइल में स्वैट के साथ गुमदी दिखाए थी। उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्वा लगाए वैं दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी। बता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका। बहीं क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के वीच फिल्मी केमेस्ट्री जमेगी या नहीं। हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं। आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ हमारे च्रानल बॉलिग्राद पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिलचस्ट ताक्स देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूलें। आज के हमारी स्क्रिप्ट या है। अलू अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके हैं कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलू अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर मज़ा लेना होगा तो मज बहुत जादा सुपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी ओडियंस है बार-बार इन्हें खबरे देनी परती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियंस के लिए स्पेशल ही अलो अर्जुन मेहनत कर रहे हैं क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लेकिन ये फर्स टाइम हो रहा है तो अलो अर्जुन ने पूरे जान छोग दी है एक पिया टीम उनोंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी ये अपिस शर्मा शोग में पहुँच गए तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों ये बात वाकई बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मी का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील करने गया है सूर्या जो की अलु अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले हैं साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो की अलु के साथ पहले भी का कर चुके हैं तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक हिसाब से लगाया जाए और सेंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मग्लिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अर्जुन उनकी तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें कि अलु कर्देश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे कि अलु अर्जुन का लोग जो की कुर्ली हैर उन्होंने कैरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रही है उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत जादा अन्तजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा का ये जरूर बताईए और ये नॉर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिहाद से नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राए जरूर लिखेगा और इसी तरह के इतना वालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर कि मारता ज्यादा हूं किंता कम हुआ है जिनकर मारने के लिए लिए कोई टाइटिंग तुड़ी है फाइटिंग है एई सर मैं ऐसा ही हूं धूख लगती है तो पेट पर खाता हूं नीन दाती है तो जीवर सूता हूं और गुस् कि अपकमिंग फिल्म पुषपा कितने करोड का इसकीं क्या ओपनिंग रह सकती है पुषपा की ओरडवाइट किलेक्शन किया रहेगा और कितने बजट में बनाया जा रहा है पुषपा हेलो फ्रेंड आप देख ए मैं सोणी काजाल बात करेंगे صार्प के चालिस रिज इस फिर्म को सुकुमार डारेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कडी सिक्यूरिटी रग दी है और जिसने भी यह लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिये हैं कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते हैं इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इं देगा हिंदी की अगर हम बात करें और हंड्रेट परसेंट ओक्यूपेंसे रही थेटर में अगर पैंडेमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटर में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भासाओं से जो बाकी भाषों में रिलीज हो रही है उससे 50 करोड यह औक्यूपाइ Het रही लेगी एतना कलेग्शन यह करही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह तोर्टल कैलेक्शन ओवर ओल कलेग्शन की बात करें तो 200 से 200 करोड यह फिल्म कमाई कर सकती है हिंदी तामल तेलगू से यह 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटाल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर कि जितनी भी फिल्में आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डव जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैन फॉलिंग काफी तगडी है इसके लावा उनके अपॉजिट इसमें रश्मी का मन अल्रेड का लाम सामने आ चुका है वो है आरिया और आरिया अलु अर्जन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुके है तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली ह क्या इस नए के दा से बदल चाहिए अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रुकी अलु अर्जन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूँ बॉलि नीतरी रश्मे का मंदना कभी अपने दिल पिगला देने वाली तस्वीरों की मजह से तो कभी अपने जिम वर्क आउट की वीडियो से लेकिन जल्द ही अभी ग्लामर डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार है उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द ही अलु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही है और दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर शक है पुश्पा जो फिल्म में अलु अर्जुन के किरदार का नाम भी रहे गा और ये फिल्म आंदर प्रदेश की जंगलुक से लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अर्जुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलु अर्जुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंची वी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म जैडी से शुरू कर दिया था वहीं रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नीतरी 24 साल के सभी नीतरी ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाचे से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबो के साथ सरीलेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉग बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रशमिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रशमिका ऐसे अवतार में दिखेंगी हमेशा ग्लामरिस अंदाज में देखी गया भी नीतरी अब करनी जा रही है गाउ की गोरी का किरदार फिल्म में वे गाओं की एक गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरिस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंदरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल फ्रीनिंग भी ले रहे हैं वही केजी एफ की शीना यानी श्रीनिधी शिट्टी के बाद अब कन्नर व्यूटी भी चल पड़ी है तमिल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमिल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती है और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में म्रुनाल ठाकों से पहले रश्मिका कुफल में म्रुनाल वाला किरदार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी है सुन्दर और टालेंटेड आक्ट्रिस पर जी हा संजलीला भनसाली जिन्होंने आईश्वर्य राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बढ़ला वहीं दिपेका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजिराव मस्तानी और पदमावत ने दिपेका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भनसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका पड़ा कर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीशक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हिट फिल्म आरिया कर चुके हैं और पुश्पा को मैथ्री मेकल्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आरजन और डारेक्टर को अर्तला श्रवा के साथ फिल्म हाश्टाग एएट्वेंडीवन से भी जुड़ गए हैं फिल्म पुश्पा डारेक्टर सूकुमार अलू आरजन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तेलगू हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की राम चरण के साथ हिट फिल्म रारंग्ज थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्वियू के दोरां म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात ये है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच किया जगया था अलू अरजुन्स टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस ने पॉजिटिव पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माताओं ने जनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली की हिरोईन कहीं फिल्म पुष्पा कीजिए तू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब अलो अर्जन स्टार्डर पुष्पा फिल्म की स्टोरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इन फिल्म के साथ तेजी से पॉपुलिर्टी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो, एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्दर मेटर बजेट हो लिया कॉंटेन्ट परोस रहे है, हर तपके से जुड़े लोग अब साउच सिनेमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउच स्टार्स की फैन फॉलोईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है, पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्यात हैं मुद्दे प फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लोडी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपी सद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरह से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आई ये डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानि रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेस एन एलूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजून इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलू अरजून और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले हैं से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फलिक्ट होगा अरजून की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलू मर्डर का पता लगाते हुए फोरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लूशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरस्ट में इसलिए अलू अरजून खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चल जाता है अपने फोरस्ट प्रोजेक्ट पे काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे है अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि यह पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वह बहुत अपने सूपस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनम दिन के मौके पर अलग-अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लूग भी शेयर किया था जिसमें की बहुत सारी फिल्मों के लिए औरेडी अवार्ड जीत चुके है और प्रतिशील ने हैदर, मॉम, 102, नौट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लोक देने के लिए प्रतिशील बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और ये लोक सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोक शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने ह अज ही अनौन्स कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहारी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो एक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलो बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथी अलो अर्जुने से कैप्शन दिया है है हाश्टेग पुष्पा लोडिंग इन थीएटर स्रॉम 13th of August 2021 एक्साइटेड तो मीट यू आल इन सिन अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उन्हें डिरेक्ट कर चुके है फिल्म में अलो अर्जुन के अलावा आपको विजय सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और एक्ट्रस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार फिर की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी यह दक्षडी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विजय सेतु पती और अलू और जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले यानि कि खदनाना के अक्षन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में जरू बताएगा फिलहाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को यह फिल्म रिलीस ह मैं हुष्टियान रोना आपके आज की होस्ट और आज अंबात करने वाले है फिल्म पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लाइंगूइज एक्शन त्रिलर फिल्म है जोसे डारेक्टर अलेका सूकुमार ने हैं सूकुमार एक इंडियन डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या के द्वारा किया था और ये फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती बाबू प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को प्रिड्यूस मेथरी मुवी मेकर्स अन एस्सोसियेशन विद मुत्तम शेटी मीडिया के तहत प्रिड्यूस किया था फिल्म पुष राजा एे,चैनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजक्ट अना sucks किया था मिखेश बाबू के सांथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की accessible difference की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया डॉप कर दिया और उनका नेक्स प्रोजेक्ट सरे थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में, सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेड सांडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था, आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लॉंच किया गया था, अक्टूबर 2019 में, डिसेंबर 2019 में डिरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट श करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में, विजे सेतुपती बहुत चचा में थे, इंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए, रश्मिका मंदाना को एपरिल 2019 में अस लीड आक्टर कास्ट किया गया था, और जगापती बेबी और प्रकास इशूस की वज़े से, कन्नडा के फेमस आक्टर धननजी को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था, निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुष्पक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी तब सुनील को सुपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था, बस फिल्हाल इस फिल्म के लिए इतना ही, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, तो से लाइक और शेयर करना ना भूलें, और हमाई चैनल बॉल्ट्रास वीडियो को सब्स्क्राइब भी जरूर करें, हम जल्दी लोटिंगे एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ, आज की स् इतना वालेंस, मेरी यही प्रॉब्लम है सर, मारता ज्यादा हूं किंता कम, गिंकर मारने के लिए यही टाइटिंग थोड़ी है, फाइटिंग है, सर मैं असा ही हूं, भूख लगती है तो पेट बर खाता, लीन दाती है तो जीवर सूता, और गुश्सा आता है तो झालेंस, मेरी प्रॉब्लम है, सर लगती है तो जाता है तो जाता है क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा अब सबी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिगराश वीडियोज में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इलियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने ओरिजिनल भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में S.S. राजा मॉली की फिल्म बाहु बली दे बिग्निक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रिडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रिडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टार प्रभास की पुपुलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आदी पुरुष और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनन्द की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म KGF चाप्टर 2 को भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार्ट 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रेसेज ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्रीदेवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी को जब भी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नीत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और स साथ ही साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइचल मिला था ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बादें बड़े-बड़े हीरो के सांग काम करके अपने करिय उन्हें RSVP Movies की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनु ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्म में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहुतरा मगर हाल ही में सिधात मलहुतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के ऑपोजिट धूट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अर्जुन की एक फिल्म आई अलू अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहां जा सकता है कि अलू अर्जुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश्मे का कि उस ख्वाइश की वज़ा से चली दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन इस वक्त फिल्म इ रेश्या कहना एक मीटिंग के बारे में गये कमिंग बॉक्स में अपने जाज शेयर करें कि अ हैं कि अ कि अ सब्स्क्राइब कब तक रेलीस होगी फिल्म पुष्पा केतने अवाद्स जीट चुकी हैं रश्मे कमंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है में तहें दिल से आप सब का स्वागत करती हूँ बॉलिगराद स्टूडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंगे अपकमिंग फिल्म पुष्पा के बारे में तो दोस्तों आप इस वीडियो को एन तक जरूर करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के जैसा कि आप सब जाजते हैं कि पुष्पाइक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांग्वज आक्षिंत्रुला फिल्म है जिसको लिखा और डारेक्शन कर रहे हैं सुकुमार इसे प्रडियोस किया है नवीन यरनेनी और वाई रभी शंगर ने जो माइत्री मुवी मेकर्स के असोसियेशन में मुट्टम से टी मीडिया से हैं अब दे फिल्म स्टार अलु अर्जुन आन रश्मी का मंदिना जबकि जगपती बाबु भी है प्रकाश राज धनन जय और सुनील भी सपोर्टिंग रोल में नजर आने वाल किया जाएगा जो की 8 एपरिल को होगा वर्तमान में निर्माता फिल्म के लिए रश्मिका मंदिना के हिस्से की शूटिंग कर रहे हैं और रश्मिका जो की प्रमुग महिला का किरदार निभादी नजर आएंगी वहां हर बार सेट से तस्वीर साजा करती रही है पिंक वला पुष्पा के रिपोस के अनुसार पुष्पा के दो शूटिंग स्केडियूल्स पिछले महीने राप अप हुए थे और निर्माता उन्हें ट्विटर पर इसकी घोशना भी की थी उन्होंने लिखा था टीम पुष्पा ने नवेंबर 2020 और जिनवरी 2021 के दौरान राम शासन के प्रती अपना आभार प्रकट करना चाहते हैं जिसके बिना हमाई शूटिंग पूरी नहीं हो पाती थांक यू रंपा चोद्वारम और मार्देवली अब हम निश्चित रूप से फिर से वापस आ जाएंगे उन्होंने ट्विटर पर लिखा वहीं अगर हम रश्म की बात करें तो हमारी इंडियन नाशनल क्रश यानि की रश्मिका मंदना नहीं अभी तक पाच अवार्द्स जीते हैं जो की है बेस्ट डेब्यूटेंट फीमिल फॉर किरिक पार्टी बेस्ट अक्रिस फॉर अंजानी पुत्र बेस्ट आक्रिस फॉर गीता गोविंदा और क्या सोचते हैं क्या रश्मिका अपना जादू विखेर पाएंगे फिल्म में अपनी क्यूटनेस और होटनेस के साथ और अलो अर्जुन के साथ काम में उनकी फिल्म हिट होगी या फिर नहीं हमें कमेंट से इन कारों से हुई पुषपा फिल्म के शूट शीरियों में देरी या इस डिले की वज़ा से पुषपा की रिलीज डेट पर भी फर्ग पर सकता है पॉली ग्रेट स्टूडियोज में आपका स्वागत है अलो अर्जुन ने एक दो वर्ट्स में ही पुषपा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म और टेलेविशन के फुल फॉर तो थेत्रिकल रिलीज को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर सुर्डेंटली शूट होने ही फिल्म के शूट शूट में गड़बरी हो गई है और कास्ट एंड क्रिव की सेफटी को मध्यनजार रगती हुए इन शीडियोज को अभी पोस्ट्पॉन ही करने में में मे पाए थे अब जैसे ही इसका अगले शीडियोज की तरियारी कास्ट एंड क्रिव ने शुट की तो इनका रास्दा कास्ट लिया कोड़ोना ने क्योंकि फिल्म काफी बरे स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है इसमें क्रिव भी काफी ज्यादा काम कर रहा है और फिल्म के साड़े शीडियूल आउटसाइड ही शूट होने है इसलिए डारेक्टर साहिब सुकुमार ने सेफटी को चुनते हुए शूट को तालने की सला बनाई है इसलिए इस डिले का असर सीधा इस फिल्म की रिलीस पे ज़रूर पढ़ने वाला है और मेकर्स के लिए र चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबक तो शूट तभी शूरू होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस डिले की भरपाई फिल्म की रिलीस डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी पड़े हाला कि रिलीस डेट पे मेकर्स तभी कुछ फा अब ये वाइदा पूरा होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभी तक जो अपडेट हमें अलो की तरफ से मिला है वो तो मात्रतो तेलिगू वर्ड्स का है खगे देले अब इसका क्या मतलब है ये हम अभी क्लियर कर देते हैं अलो अर्जुन एक अब इसी कारण से स्पीड तो कम करनी ही पड़ेगी और ये ही करना भी पड़ा है पुषपा फिल्म के मेकर को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही साथ के सूपरस्टार अलु अर्जुन और रश्मी का वंदना के फिल्म पुषपा की पहली जलक सामने आ गई है इसका खुलाशा करते हुए मेकरस ने एक धमाकेदार वीडियो शेयर किया है इस वीडियो को देखने के बाद अलु अर्जुन के फैंस बेहद एकसाइटीड हो गए है इस वीडियो में हमें अलु अर्जुन का चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन उनका अंदाल सी उनकी सबसे बड़ी पहचान है जहां इस फिल्म का चोटा टीजर भी कमाल क दोस्तो देखा जा तो वहीं कुछ दिनों पहले फिल्म के विलन को लेकर अपडेट सामने आया था मेकस ने फिल्म के विलन से फैंस को इंट्रोडीउस करा दिया जहां बताया किया कि इस फिल्म में नैशनल अवार्ड विनर मलیालम एक्टर फहाद फासिल फिल्म में विलन के कैरेक्टर निभाएंगे इसक्रिन पर अलू अर्जुन और फाहद की टक कर देखने लायक होगी दोस्तों बात करें फ़स्ट लुक की तो वीडियो में देखने को मिला कि इसमें कोई एक वेक्ती जंगलों के बीच भाग रहे जिसके दोनों हाथ पीछे हैं हाथों में रसी बंदी है और पूरा चेहरा लाल कपड़े से ढखा हुआ है अगर बैक्ग्राउंड स्टोरी की बात करें तो ऐसा लग रहा है कि शायद अलू अर्जुन पुलिस वालों से बचकर भाग रहे हैं अब ये सीन में ऐसा क्या हुआ है कि अलू अर्जुन भाग रहे हैं और उनक पूरा विश्भास है कि इसकी कहानी को ज्यादा लोग पसंद करेंगे पुश्पाफ फिल्म की कहान ही एक एक्शन एंटेटेनिंग स्टोरी है जिसके जरीए दर्शो को फ्रेस और जबरदस कॉंसेट देखने को मिलेगा वेल दोस्तो देखा जा तो अलू अरजुन की जितनी भी फिल्में होती है काफी फ्रेश और काफी डिफरेंट होती है और जब उन फिल्मों में अलू अरजुन का तड़का लगता है तो फिल्म और धहमाकेदार हो जाती है तो दोस्तो आपको कैसा लगा ये फिर्स्ट ग्लिम्प आफ फुश्पाफ फिल्म नीचे गमेंड बॉक्स में अपनी अपनी राइश अपोजिट फिल्म में रश्मिका मंदाना भी होंगी इनके रोल के बारे में हमें जादा कुछ पता नहीं लेकिन हीरो हीरोन के अलावा एक और इंपोर्टन्ट रोल होता है स्टोरी में जी हाँ वो है विल्म का तो जी विल्म के रोल के लिए भी मेकर्स ने एतागड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर हैं जो साइड रोल में होके भी में अक्टर की परफॉर्मेंस पो डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में विल्म पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देते हैं अज़ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगलादे हो तुम जड़ा सा खून देंकर इतुना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां पहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेगार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पक्तरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादू गेटों की तब ही नहीं है इस मल्क की मिट्टी उतके खून से नहीं होगी उनने एक राक्चस को तो दबोच हुए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा जब अभाद अभाद एक रहा है इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को इसकी जड़ों से ही इगला देखा तुम जड़ा साथ खून दिकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफ़ा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसके कोई की मत नहीं है जिसका तिल पत्रका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर वेटों की तवी नहीं है जुस्तान मुक्त इमिटी उसके को तो तबोच भी लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लेकिन उसके साथ अलावाण इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रेटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला देगा तुम जड़ा साथ खून पिककर इतना तर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां पहाद मुत्फ़ा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है यहां जिसका तिल पत्थर का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तमी नहीं है इस मलक की मिट्वी उचके परून से नहीं हुए हमने एक राक्षस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिए हमें बयोच लिए!